राम राम दोस्तों, राम राम। शकुंतला वर्मा, संजय वशिष्ठ, पप्पू मूंद, राधे राधे। आ जाइए फटाफट, क्लास को शेयर कर दो और क्लास में पधार जाओ, क्लास में पधार जाओ। आज philosophy के अंदर एथिक्स का एक चैप्टर लेके आया हूँ आपके सामने, ताकि आप, हाँ, तो आप लोगों ने टेस्ट दिया होगा। पहले तो ये बताइए कितने लोगों ने टेस्ट दिया था, जल्दी से बताइए, मैं नज़दीक आ रहा हूँ थोड़ा सा, जल्दी से बताइए। और आप लोग फटाफट इस क्लास को शेयर नहीं कर रहे हैं, क्लास को जितना हो सकता है उतना शेयर कर दीजिए। हम आपसे कुछ नहीं मांग रहे, कुछ भी नहीं मांगते हम आपसे। झालावाड़ की धरती से मोतीलाल मीना, शिवानी खंडेलवाल, उगंता गुनावत, रफसीद खान, सबको राम राम, सबको नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, गुड इवनिंग। तो आज की इस लेट नाइट क्लास के अंदर मैं आपके सामने दो टॉपिक लेके आया हूं जो दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए भी हैं। एक तो है सुखवाद और दूसरा है उपयोगितावाद। मैं चाहता हूं कि एक बार ठीक ठाक से स्टूडेंट आ जाए, तो मेरा प्लान है, मेरी विचारधारा है कि मैं पहले इन दोनों च... मेरा नाम बताऊं, मेरा काम देख ले यार कैलाश गुर्जर, पहले काम देख, नाम तो अपने आप पता चल जाएगा। हम पहले काम करते हैं और बाद में नाम की बात करते हैं, नाम अपने आप हो जाएगा। आप क्लास को शेयर कीजिए बस। यह है दर्शन शास्त्र का इन दर्शन शास्त्र, public administration, economics और sociology, ये चार विषय ऐसे हैं जो आपको ग्रेड सेकंड का टीचर बनाते हैं, ये ध्यान रखना, क्योंकि बाकी सब सब्जेक्ट तो <laughs> बहुत वेट करवाया तो इंतजार का फल भी मीठा होता है। अच्छा चिंता मत कर तू यार देवीलाल। तो दोस्तों मैं चाहता हूं कि पहले थोड़ा सा एक ब्रीफ नॉलेज, एक हल्का सा नॉलेज मैं दे दूं आपको सुखवाद के बारे में। उपयोगितावाद के बारे में तो आप पढ़े हुए भी होते हो, लेकिन सुखवाद के बारे में मैं आपको एक हल्का सा ब्रीफिंग दे रहा हूं, ठीक है ना भाई। तो ब्रीफ को समझो ढंग से पहले तो।
समझना रे भाई साहब, ढंग से समझो। हाँ आ गए, कितने आ गए सर? हैं? पचास साठ आ गए क्या? बस पचास साठ आ जाओ तो मैं मेरे काम शुरू कर दूं। तो चलिए भाई साहब, सबसे पहले मैं बात करता हूं आपसे किसकी, सुखवाद की। ढंग से समझना, बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो इस टॉपिक से अनजान हैं, जो मेरे से पढ़ाए हुए हैं वो तो सब विद्वान हैं इसके अंदर, लेकिन बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं वो इस टॉपिक से क्या है, अनजान है। सुखवाद, सुखवाद ये एक नैतिक अवधारणा है और ये सिद्धांत कहता है कि इस सिद्धांत के अनुसार सुखवाद वो नैतिक सिद्धांत है जो ये कहता है कि सुख, सुख जो होता है वो सुख ही सर्वोच्च सद्गुण होता है। सुख ही क्या है? सर्वोच्च सद्गुण है। सुख ही सर्वोच्च है। जीवन की हर वस्तु, सुख ही अपने आप में शुभ होता है। सुख ही स्वतः साध्य शुभ होता है, स्वतः साध्य शुभ होता है। सुख किसी अन्य भावना की प्राप्ति का साधन नहीं, बल्कि सुख अपने आप में शुभ। शुभ का मतलब क्या होता है? शुभ का मतलब होता है अच्छा होता है। सुख अपने आप में अच्छा होता है। अरे अगर आपसे कोई कहे कि आप, आप नौकरी क्यों प्राप्त करना चाहते हो, तो आप कह सकते हो कि चूंकि नौकरी कमाऊंगा पैसा आएगा। पैसा क्यों कमाना चाहते हो? क्योंकि इससे इज्जत मिलेगी। इज्जत क्यों कमाना चाहते हो? क्योंकि इससे सुख मिलेगा। अब आपसे कोई पूछे सुख क्यों कमाना चाहते हो, तो आप एक ही बात कहोगे, बस कमाना चाहते हैं तो कमाना चाहते हैं, क्योंकि सुख का कोई कारण नहीं है। सुख अपने आप में एक कारण है। सुख अपने आप में एक कारण है। सुख अन्य वस्तुओं की प्राप्ति का साधन नहीं है, बल्कि सुख अपने आप में साध्य है। इस विचारधारा को मानने वाला सिद्धांत ही क्या कहलाता है? इसी विचारधारा को क्या कहा जाता है? इसी विचारधारा को क्या कहा जाता है? इसी विचारधारा को सुखवाद कहा जाता है। ढंग से समझना, सुखवाद जो है वो सुखवाद दो प्रकार का माना जाता है। कितने प्रकार का? दो प्रकार का माना जाता है। सुखवाद दो प्रकार के होते हैं। एक एक चीज ढंग से समझना। एक तो होता है जिसे कहते हैं मनोवैज्ञानिक सुखवाद, मनोवैज्ञानिक सुखवाद। एक सिद्धांत होता है जिसे कहते हैं मनोवैज्ञानिक सुखवाद, और एक सिद्धांत होता है जिसे कहते हैं नैतिक सुखवाद। मैं वो टॉपिक्स बता रहा हूं जो अमूमन जब बच्चे, अरे सब याद है बेटा गिरीश, सब याद है मुझे, रजनीगंधा, तुलसी, अगड़म सगड़म सब याद है। लेट होगी, लेट होगी तो कोई बात को ना, कोई बात को ना, है बस एग्जाम पे टाइम पे टाइम से पहुंच जाना एग्जाम के अंदर, ठीक है ना। तो ढंग से समझिए, ये वो चीजें बता रहा हूं जो चीजें स्टूडेंट्स मेरे को बार बार फोन करके पूछते हैं, जो क्वेश्चन पूछते हैं वो क्वेश्चन यहीं से पूछते हैं। इसलिए मैंने वो आप लोगों की जो क्वेरीज थी, आप लोगों की जो एसी चला दे यार, आप लोगों की जो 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 पूछताछ थी, आप लोगों की जो क्वेरीज थी, उन क्वेरीज के आधार पर ही मैं वो बातें समझा रहा हूं कि कहां स्टूडेंट से क्या हो रही है, कोई छूट रहा है, कोई कमी हो रही है। मनोवैज्ञानिक सुखवाद, मनोवैज्ञानिक सुखवाद जो है, मनोविज्ञान का मतलब होता है स्वभाव। मनोविज्ञान का मतलब क्या होता है? स्वभाव। यह सिद्धांत कहता है कि सुख जो है, सुख प्राप्त करना व्यक्ति का क्या है? व्यक्ति का स्वभाव है। व्यक्ति हमेशा किसकी कामना करता है? सुख की ही कामना करता है। व्यक्ति को अगर व्यक्ति के हर कार्य के पीछे सुख ही प्रेरणा होती है, सुख ही क्या होती है? व्यक्ति के हर कर्म की क्या होती है? प्रेरणा शक्ति होती है। सुख प्राप्त करना ही व्यक्ति के जीवन का एकमात्र उद्देश्य होता है। सुख ही अपने आप में, सुख ही व्यक्ति सुख के अलावा कुछ चाहता ही नहीं है। व्यक्ति को चीर के फाड़ के, व्यक्ति की मन भावना बुद्धि किसी को भी देख लो, व्यक्ति के अंदर एक ही चीज भरी हुई है, वो है सुख। सही बात है ना? छोटा सा बच्चा जिसने जिंदगी में कुछ भी नहीं देखा, वो भी किसकी कामना करता है? वो भी सुख की कामना करता है। अगर उसे कोई बड़ी गोद मिल जाती है तो वो चुप हो जाता है, और किसी पांच साल के बच्चे के हाथ में अगर छह महीने का बच्चा सौंप दिया जाए तो वो रोने लग जाता है। क्यों? क्योंकि वो वहां पर अपने आप को कंफर्टेबल नहीं पाता, वहां पर वो सुख महसूस नहीं करता। इसलिए हर व्यक्ति जन्म से लेके मरण तक बस एक ही कामना करता है, और वो है सुख की कामना। इसी को क्या कहा जाता है? सुख प्राप्त करना ही व्यक्ति के जीवन का एकमात्र उद्देश्य है। सुख प्राप्त करना ही व्यक्ति का स्वभाव है। सुख ही व्यक्ति की प्रेरणा शक्ति होती है। इसी को कहते हैं मनोवैज्ञानिक सुखवाद। अर्थात मैं फाइनली एक ही बात कह सकता हूं कि ये जो सिद्धांत है, ये सिद्धांत कहता है कि ऐसा मनुष्य ऐसा है, मनुष्य ऐसा है। धर्मा चौधरी, मैं आप लोगों के कमेंट्स को उत्तर नहीं दे पाऊंगा, आपके नाम नहीं बोल पाऊंगा। उसके पीछे कारण है कि मैं आपको, और आप भी, आप भी सिर्फ पढ़ने की कोशिश करें, सिर्फ पढ़ने की कोशिश करें, है ना। जब मैं आपसे पूछूंगा ना क्वेश्चन, तब बताना आप, तब आप खूब धड़ाधड़ धड़ाधड़ मैसेज करना। फिलहाल आप सिर्फ क्या करेंगे, फिलहाल आप सिर्फ समझेंगे इस चीज को। नैतिक सुखवाद किसे कहते हैं? नैतिक कहते हैं चाहिए को। नैतिक किसे कहते हैं? नैतिक शब्द का मतलब होता है चाहिए। इसी को आप कह सकते हो कर्तव्य। इसी को आप क्या कह सकते हो? चाहिए या कर्तव्य। यही नैतिक कहलाता है। और नैतिक सुखवाद कहता है कि व्यक्ति को सदैव सुख की कामना करनी चाहिए। व्यक्ति सुख प्राप्त करना ही व्यक्ति के जीवन का एकमात्र क्या है? उद्देश्य है, एकमात्र कर्तव्य है। समझ में आ रही बात आपको? व्यक्ति को हमेशा वही कार्य करने चाहिए जिनसे उसे सुख की प्राप्ति होती हो। अर्थात यहां पर यह शब्द है को प्रदर्शित कर रहा है और यहां पर यह शब्द चाहिए को प्रदर्शित कर रहा है। समझ में आ रही बात आपको?
नैतिक सुखवाद चाहिए की बात करता है, सुख चाहिए, सुख प्राप्त करना चाहिए, सुख प्राप्त करना ही कर्तव्य है। जबकि यह क्या कहता है? यह कहता है कि व्यक्ति का स्वभाव ही क्या है? व्यक्ति का स्वभाव ही सुखवादी स्वभाव है। व्यक्ति हमेशा, व्यक्ति के अंदर सुख की भावना से भरपूर है व्यक्ति है। व्यक्ति के हर कर्म, हर कर्म की प्रेरक शक्ति क्या है? सुखी है। ये दो प्रकार के सुखवाद के दो प्रकार हो गए, मनोवैज्ञानिक सुखवाद और नैतिक सुखवाद। समझ में आ रही बात आपको? कोई प्रॉब्लम? नो प्रॉब्लम। इसके अलावा सुखवाद के एक और रूप समझना। सुखवाद जो है उस सुखवाद का एक और रूप है, ढंग से समझना। क्वांटिटी के आधार पर सुखवाद के दो भेद और होते हैं, दो भेद और होते हैं, दो प्रकार और होते हैं। कौन कौन से हैं, ढंग से समझना। एक प्रकार तो होता है जिसमें, जिसे कहते हैं स्वार्थमूलक सुखवाद। स्वार्थमूलक सुखवाद। एक तो होता है स्वार्थमूलक सुखवाद और एक होता है, एक होता है सर्वार्थमूलक सुखवाद। सर्वार्थमूलक सुखवाद, ढंग से समझना। एक तो स्वार्थमूलक सुखवाद होता है और एक सर्वार्थमूलक सुखवाद होता है। समझ में आ रही बात? स्वार्थमूलक सुखवाद क्या होता है? वह सुखवाद, वह सिद्धांत, वह सुखवादी सिद्धांत जो बहुत सीमित होता है, जो ये मानता है कि व्यक्ति सदैव अपने सुख की कामना करनी चाहिए। व्यक्ति को, व्यक्ति का कर्तव्य क्या है? केवल अपने सुख की कामना करना। मी फर्स्ट, मी फर्स्ट, मैं पहले। कुछ भी कर्म करता है, यह सिद्धांत कहता है, स्वार्थमूलक सुखवाद कहता है कि व्यक्ति जो भी कर्म करता है वो कर्म किसके, किसके लिए करता है? व्यक्ति को सुख तो चाहिए, लेकिन किसके लिए सुख चाहिए? खुद के लिए चाहिए। पहले खुद, बाद में दूसरे, पहले मी फर्स्ट। तो इसी को कहा जाता है स्वार्थमूलक सुखवाद। जितने भी दार्शनिक आपने पढ़ाऊंगा वो सब स्वार्थमूलक सुखवाद को स्वीकार करते हैं। ठीक है, खास तौर से, खास तौर से बता रहा हूं मैं आपको, अरिस्टिपस, एरिस्टिपस, एरिस्टिपस, एपिक्यूरस, एपिक्यूरस, और सबसे बड़ा नाम जो आपने सुन रखा है, हमारा अपना भारतीय दर्शन का चार्वाक। ये शुद्ध रूप से स्वार्थमूलक सुखवादी हैं। कैसे हैं? स्वार्थमूलक सुखवादी हैं। जबकि एक होता है सर्वार्थमूलक सुखवाद, जो कहता है, जो सभी के सुख की कामना करता है, जो कहता है व्यक्ति को हमेशा ऐसे कर्म करने चाहिए जिनसे सभी को सुख मिले, सभी का सुख की बात करता है कौन? सर्वार्थमूलक सुखवाद। लेकिन सभी शब्द जो है ना वो डिफाइन नहीं है।
इसीलिए सभी शब्द को डिफाइन करने के लिए, ढंग से समझना, सभी शब्द को डिफाइन करने के लिए एक शब्द लाया गया और उसे कहते हैं अधिकतम, क्योंकि सभी को सभी को संतुष्ट नहीं किया जा सकता, इसीलिए इन्होंने कहा अधिकतम लोगों के लिए। किस शब्द का प्रयोग किया गया? इस सभी का मतलब क्या है? अधिकतम लोग। अगर मान लीजिए, अगर मान लीजिए मेरी क्लास के अंदर फिलहाल कितने लोग खड़े हैं रे? 86 लोग बाग हैं। 86 लोग बाग अभी फिलहाल मेरी क्लास के अंदर जुड़े हुए हैं। अब 86 के 86 लोगों को तो संतुष्ट मैं नहीं कर सकता, क्योंकि हर व्यक्ति की इच्छाएं, भावनाएं, प्रवृत्तियां सब अलग अलग होती है। लेकिन मैं, मेरा कर्म उचित तब है जब मेरे द्वारा पढ़ाए गए जो कंटेंट है, वो जो मेरी पढ़ाने की जो शैली है, उस शैली का लाभ इस 86 में से अधिकतम लोगों को मिल जाए। कम से कम 40 भी हो सकता है, 50 भी हो सकता है, 60 भी हो सकता है, 70 भी हो सकता है, अधिकतम लोगों को इसका लाभ मिल जाए तब जाके, और इस सभी की सभी की व्याख्या हो सकती है। और जिसमें अधिकतम लोगों की बात आ जाए, इसी को उपयोगितावाद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उपयोगितावाद कहा जाता है। उपयोगितावाद कहा जाता है। समझ में आ रही बात? तो ढंग से समझ लेना, ढंग से समझ लेना। सर्वार्थ मूलक सुखवाद को ही क्या कहते हैं? उपयोगितावाद कहते हैं। सर्वार्थ मूलक सुखवाद को ही क्या कहा जाता है? उपयोगितावाद कहा जाता है। समझ में आ गई क्या बात आपको? कोई प्रॉब्लम? नो प्रॉब्लम। क्लियर? आगे की बात चलते हैं, आगे की बात करते हैं। जब हम सुखवाद की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? सुखवाद की बात करते हैं, तो सुखवाद के दो रूप हैं। सुखवाद जो है वो सुखवाद के दो रूप आ गए भाई साहब। एक तो है भारतीय सुखवाद और एक है पाश्चात्य सुखवाद। भारतीय सुखवाद और एक क्या है? पाश्चात्य सुखवाद। ढंग से समझना, ढंग से समझना कि भारतीय सुखवाद और पाश्चात्य सुखवाद। भारतीय सुखवाद का तो एक ही प्रतिनिधि दार्शनिक है, आप अच्छी तरह जानते हो, और वो है चार्वाक। कौन है? चार्वाक दर्शन जो है वो भारतीय सुखवाद का प्रतिनिधित्व करता है, जबकि पाश्चात्य दर्शन का, पाश्चात्य सुखवाद के की जब हम बात करते हैं तो इसके पीछे दो लोग सबसे इंपॉर्टेंट आते हैं। कौन आते हैं? सबको नमस्कार भैया। दो लोग आते हैं, एक का नाम तो है सेरेनेक्स, सेरेनेक्स, और एक है, एक है जिसे कहते हैं एपिक्यूरियनवाद। सेरेनेक्स और एपिक्यूरियनवाद, क्यूरियनवाद, सेरेनेक्स और एपिक्यूरियन वाद, ये दो सिद्धांत जो हैं ये पाश्चात्य सुखवाद को प्रदर्शित करते हैं। एक एक बात समझते जा, अरे कांट भी करवाऊंगा, तुम चिंता मत करो, एक भी चीज बाकी नहीं छोड़ के जाऊंगा। हर चैप्टर के क्वेश्चन आंसर और हर चैप्टर की समस्याओं का समाधान करके जाऊंगा मैं, चिंता मत करो। एग्जाम आने में अभी तुम्हारे पास दस दिन बाकी है और तुम ये चिंता मत करो, बहुत जल्दी हम लोग जो है वो बहुत जल्दी सारे के सारे टॉपिक्स जो है SST पॉइंट्स आपके सिलेबस के हर SST के हर टॉपिक के ऊपर अपना काम करके जाएगा। आपको, आपके लिए कहीं पर भी ये ऋण नहीं छोड़ के जाएगा, यहां कहीं भी ऋणी नहीं, नहीं रहेगा कि आप ये नहीं कह पाओगे कि ये टॉपिक छोड़ दिया। मैं सारे के सारे टॉपिक करा के जाएंगे हम लोग, बेफिक्र रहो। और जहां पर नहीं करा पाएंगे वहां पर हम महामैराथन के रूप में लेके आएंगे, तो वहां पर फिर पूरे दिन भर पढ़ना आप, ठीक है ना, रात की जगह भी करवा सकता हूं। समझ में आ गई बात आपको? ये दो वाद है जिन्हें हम क्या कहते हैं, पाश्चात्य सुखवाद के अंतर्गत लेते हैं। सबसे पहली बात बता देता हूं आपको मैं कि पाश्चात्य सुखवाद के अंदर सबसे पहले हम बात करते हैं सेरेनेक्स की। ढंग से समझना, सेरेनेक्स, सेरेनेक्स वाद क्या था ये सेरेनेक्स वाद, तो ढंग से समझना। इस, इस वाद के प्रतिपादक जो थे, इस वाद के जो प्रतिपादक थे वो सुकरात के शिष्य थे, जिनका नाम था एरिस्टिपस या अरस्टिपस। अरस्टी क्या लिख दिया, अरिस्टिपस, अरिस्टिपस जो है वो इसके प्रतिपादक थे। चूंकि ये अरिस्टिपस जो है वो यूनान के अंदर, कहां पर, यूनान के सैरेन प्रांत के रहने वाले थे। कहां के रहने वाले थे? सैरेन प्रांत के रहने वाले थे। इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है, इसीलिए इन्हें सेरेनेक्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इनके अनुयायियों को क्या कहा जाता है, इस सिद्धांत को क्या कहा जाता है, सेरेनेक्स कहा जाता है। समझ में आ गई बात आपको? अब ढंग से समझना, ये एरिस्टिपस जो है, ये एरिस्टिपस या जो सेरेनेक्स है, इन्हें हम स्थूल सुखवादी कहते हैं। क्या कहते हैं? स्थूल सुखवादी कहते हैं। स्थूल सुखवादी कहते हैं। क्यों कहते हैं स्थूल सुखवादी? ये कहते हैं क्योंकि ये लोग केवल, एरिस्टिपस जो है वो केवल भौतिक, केवल भौतिक या शारीरिक सुखों को महत्व देते हैं। केवल भौतिक और शारीरिक सुखों को ही क्या देते हैं, महत्व देते हैं। इनके अनुसार ये कहते हैं आध्यात्मिक सुख का कोई महत्व नहीं है, असली सुख जो होता है वो शारीरिक सुख होता है। आध्यात्म नाम की कोई भी चीज नहीं होती है, आत्मा नाम की कोई भी चीज नहीं होती है। जो कुछ होता है सब भौतिक शरीर है और इस शरीर से जो शरीर जो भौतिक वस्तुओं के आधार पर जो सुख प्राप्त करता है वही वास्तविक सुख होता है। समझ में आ गया? ये लोग जो हैं ये मनोवैज्ञानिक सुखवाद को स्वीकार करते हैं। किसको सुखवाद कर, स्वीकार करते हैं? मनोवैज्ञानिक सुखवाद को अपना आधार बनाते हैं, अपने सुखवाद का आधार बनाते हैं मनोवैज्ञानिक सुखवाद को। ये भी, ये भी कहते हैं एरिस्टिपस कहते हैं कि दो सुखों के अंदर अगर आप मान लीजिए आपके पास दो कर्म है और दोनों कर्मों से आपको सुख मिलता है, तो फिर प्रश्न उठता है कि किसको आधार मानोगे आप, किस आधार पर आप दोनों में से किसी एक का चयन करोगे? तो ये कहते हैं, एरिस्टिपस कहते हैं कि तीव्रता जो है, ढंग से समझना, तीव्रता जो है वो सुख, सुखों में चयन का आधार है। सुखों में चयन का आधार है क्या? सुखों में चयन का आधार क्या है? वो है तीव्रता। किसको मानता है? तीव्रता को सुखों में चयन का क्या मानता है? आधार। जिस अब चालू है, बंद क्यों हो गया था? कितनी देर से नहीं आ रही थी? हाँ अब आ गई, अब आ गई, आ गई ना, आ गई, आ गई। और उसका क्या हुआ? बंद हो गई क्या? नहीं, दुकान बंद हो गई थी क्या? चलिए भैया, एपिक्यूरियन अब आ गई संगीता शर्मा, पद्मा राम, रमेश परमार, वॉइस आ गई है, आ गई है और बिल्कुल आ गई है, चिंता की कोई बात नहीं है। तो अब हम बात करते हैं आगे की, तो ढंग से समझना। एपिक्यूरियन वाद, इस वाद को, इस वाद के जो प्रतिपादक थे ना, वो प्रतिपादक कौन थे? इस वाद के प्रतिपादक थे कौन? एपिक्यूरस थे। कौन थे? एपिक्यूरस। ये भी एक यूनानी दार्शनिक थे एपिक्यूरस, ठीक है। ये भी सुखवादी थे, अर्थात सुख को सर्वोच्च मानते थे, सुख को ही जीवन का आदर्श मानते थे, व्यक्ति को स्वभावतः सुखवादी मानते थे। अब क्या ले रही है, अब क्या ले रहे हो Bhavani Sehra? Second grade social studies का कोर्स कितने का है? अब तो फ्री का है, कोई टेंशन नहीं है, मस्त रहो अब तुम। अब चार आठ दिन पहले तुम क्या सिलेबस लो, क्या लोगे तुम कोर्स को, पहले लेनी थी जो चीज, खैर कोई बात नहीं। तो एपिक्यूरस इसके क्या थे? इसके प्रतिपादक थे। इनके एपिक्यूरस के सुखवाद को जो है, इसको परिष्कृत सुखवाद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? परिष्कृत सुखवाद कहा जाता है। आप लोग ढंग से पढ़ना, जो टॉपिक मैं आपको समझा रहा हूं ना, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन से आगे, इसलिए ढंग से पढ़ लेना अभी है, ताकि आप आराम से, सर अभी आवाज नहीं आ रही
कैमरे को यार इधर लगा दिया आज ये
तो बता कैसे पता चले यार, इसमें तो बैटरी खत्म हो गई इसलिए नहीं आ रही आवाज।
फुल चार्ज दिखाता है इसमें तो फुल चार्ज दिखाता है।
आ रही है क्या आवाज भैया? कोई बैटरी संबंधी प्रॉब्लम हो रही है, बैटरी संबंधी प्रॉब्लम हो रही है, अब आ रही है आवाज, चिंता मत करो तुम, ठीक है ना, दिल से सुनो। तो बात करते हैं अपन परिष्कृत सुखवाद। ये परिष्कृत सुखवाद क्यों कहते हैं इसको? इसलिए कहते हैं परिष्कृत सुखवाद इसको क्योंकि ये शारीरिक सुखों, शारीरिक और जो मानसिक सुख होते हैं, शारीरिक और मानसिक सुख, ये शारीरिक और मानसिक दोनों सुखों को महत्व देते हैं। शारीरिक और मानसिक सुखों दोनों को महत्व देते हैं। किसको देते हैं? दोनों को महत्व देते हैं। इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है? इसीलिए इन्हें परिष्कृत सुखवादी कहा जाता है। इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है? परिष्कृत सुखवादी कहा जाता है। समझ में आ रही बात आपको? ये एपिक्यूरस कहते हैं, ढंग से समझना। कितने? अच्छा फटाफट कर दो रे भैया शेयर। और जो लोग, जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया, जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, माहित तुम पढ़ लो बस इसको, जो मैं पढ़ा रहा हूं उसको पढ़ लो, परीक्षा के अंदर क्वेश्चन आ जाएगा। तो अगर सुखवाद के नाम से परीक्षा के अंदर क्वेश्चन आ गया तो फिर बाद में आप ये कहने के हकदार नहीं होगे कि ये कब जोड़ दिया, क्योंकि सुखवाद सिलेबस में जोड़ा हुआ है, इसलिए मैं आपको समझा रहा हूं। मैं आई बात समझ में? तो जो नहीं पढ़ा है वो आप पढ़ लो। देखो भैया, जिन जो लोग आज पहली बार क्लास के अंदर आए हैं वो लोग बाग और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, उस वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और जितना हो सके उतना शेयर भी कर दें, लायक लगे तो लाइक कर देना, ठीक है। शारीरिक और मानसिक सुखों को महत्व देता है कौन? एपिक्यूरस। समझ में आ गया? ये कहते हैं कि अगर शारीरिक और मानसिक सुखों के अंदर, ढंग से समझना, शारीरिक और मानसिक सुखों के अंदर आपके पास ऑप्शन में आ जाए कि शारीरिक सुख का भोग करूं या मानसिक सुख का भोग करूं, तो वो कहते हैं आप कौन से सुख का भोग करना, आप मानसिक सुख को भोग करना, इसको वरीयता देते हैं। क्यों साहब, शारीरिक सुख में क्या कमी है? ये इसलिए कमी है, शारीरिक सुख में इसलिए कमी है क्योंकि ये क्षणिक होता है। क्या होता है? क्षणिक होता है। क्षणिक होने के कारण ये कहते हैं कि अगर शारीरिक और मानसिक सुखों के अंदर कोई अंतर आ जाए ना, आपको आपको चयन करना पड़े तो आप मानसिक सुखों का ही क्या करना, चयन करना। ये कहते हैं एपिक्यूरस कहते हैं कि व्यक्ति के अंदर जो है ना दो प्रकार की इच्छाएं होती है। ये कहते हैं कि व्यक्ति में दो प्रकार की इच्छाएं होती है। दो प्रकार की क्या होती है? दो प्रकार की इच्छाएं होती है। दो प्रकार की इच्छाएं होती है। कुछ तो होती है स्वाभाविक इच्छाएं। कौन सी इच्छाएं? स्वाभाविक इच्छाएं, जो हमारी प्रवृत्तियों से जुड़ी हुई है। किससे जुड़ी हुई है? हमारी प्रवृत्तियों से जुड़ी हुई, जैसे भूख, प्यास, नींद आदि जो है, यौन इच्छाएं, ये सब क्या है? ये सब क्या है? ये सब क्या है? ये तो ये तो ये तो स्वाभाविक इच्छाएं हैं। ये तो व्यक्ति के जन्म के साथ ही आती है इच्छाएं। और कुछ इच्छाएं कृत्रिम इच्छाएं भी होती है, कृत्रिम इच्छाएं भी होती है। कौन सी इच्छाएं? कृत्रिम इच्छाएं। ये कहते हैं कि शारीरिक, अगर स्वाभाविक इच्छाओं को, अगर स्वाभाविक इच्छाओं को आप समुचित तरीके से आप इन्हें पूरा करते हो तो आप वास्तव में सुखवादी हो। कृत्रिम इच्छाएं जो है ये पूरी करने योग्य नहीं होती है, क्योंकि अंत में जाके दुख देती है। कृत्रिम इच्छाएं जैसे कैसी? धनवान बनने की इच्छा, ये कृत्रिम इच्छा है। मकान बनाने की इच्छा, ये कृत्रिम इच्छा है। रसगुल्ला खाने की इच्छा, ये कृत्रिम इच्छा है। जबकि पेट भरने की इच्छा क्या है? पेट भरने की इच्छा स्वाभाविक इच्छा होती है। समझ में आ गया? तो ये कहते हैं कि अगर स्वाभाविक इच्छाओं का हम समुचित तरीके से हम इनकी पूर्ति करते हैं तो अपने आप ही क्या होता है, आपके सुख में वृद्धि होती है। समझ में आ गई क्या बात आपको? ये जो मैंने आपको बातें बताई है, ये सारी की सारी बातें इसलिए बताई है क्योंकि इनसे रिलेटेड जब क्वेश्चन आए, आगे जब क्वेश्चन आए तो आप उन प्रश्नों को आसानी से सॉल्व करें। और जब मैं और कुछ एक्स्ट्रा चीजें उसमें बताऊं तो आपको बेसिक चीज अगर समझ में आती है तो आप नई चीजों को समझने में आपके लिए सहायता हो जाएगी। समझ में आ गया? तो अब, अब तक कितने हो गए भाई? हाँ, अब स्थिति है कि मैं आपको क्वेश्चन आंसर पर ले चलता हूं। तो चलिए हम चल रहे हैं अब, अब सीधे सीधे क्वेश्चन आंसर पे। कहां चलते हैं? क्वेश्चन आंसर पे चलते हैं। ये तो मैंने आपको समझा दिया था। अब हम बात करते हैं किसकी? क्वेश्चन आंसर की। चलिए भाई साहब, पहला ही सिद्धांत देख, पहला ही क्वेश्चन देख लीजिए। अब आप आंसर देना, अब दे पाओगे आप आंसर अगर आपने ढंग से मेरे अभी जो 15-20 मिनट की जो मेरी क्लास है इसको अगर आपने एंजॉय किया है तो आप अब कर पाओगे।
भाई देखो ऐसा है, सिक्स के होने में जब हम पांच हजारी मनसबदार थे, अब हम छह हजारी मनसबदार बनने में मात्र तेरह पॉइंट तेरह सब्सक्राइबर कम है। तो आप जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग इसे सब्सक्राइब कर ले और इस टारगेट को पूरा कर दे। ठीक है भाई, तो चलिए आ जाइए, चलिए आ जाइए। निम्नलिखित में से सेरेनेक्स सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, जल्दी से आंसर दो। अब आ रहा है आंसर। संजय वशिष्ठ ने दिया डी, धर्मपाल कसोटिया ने डी, मनीता डी। आहा आहा, क्या बात है, क्या बात है। अब आया ना मजा। अभी ये वो बात समझाए बिना, वो बात समझाए बिना अगर मैंने आपको सीधा ये क्वेश्चन करवा दिया होता तो क्या आप कर पाते? क्या नहीं कर पाते। इसलिए बिल्कुल सही बात है, इसका राइट आंसर हो गया एरिस्टिपस। एरिस्टिपस को सेरेनेक्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये यूनान के सेरेन प्रांत के रहने वाले थे, यूनान के सेरेन प्रांत के रहने वाले थे और पाश्चात्य सुखवाद के जनक माने जाते हैं। पाश्चात्य सुखवाद के जनक माने जाते हैं। पाश्चात्य सुखवाद के जनक किसे माना जाता है? वो माना जाता है एरिस्टिपस को, जो क्या थे? जो बेसिकली सेरेनेक्स थे, सेरेन प्रांत के रहने वाले थे, मूल रूप से सुखवादी थे। ये सुखों के अंदर केवल मात्रात्मक भेद मानते थे। सुखों में केवल कौन सा भेद मानते थे? सुखों में केवल मात्रात्मक भेद स्वीकार करते थे। कौन सा भेद? मात्रात्मक भेद स्वीकार करते थे, गुणात्मक भेद स्वीकार नहीं करते थे, अर्थात नहीं मानते थे कि कोई सुख अच्छा और कोई सुख बुरा हो सकता है। समझ में आ गया? चलिए भाई साहब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पप्पन सीधे आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एरिस्टिपस के अनुसार वह कौन सा तत्व है जो किसी कर्म को शुभ बनाता है? जल्दी आंसर दो। ज्ञान, विवेक, प्रेम, सुख। वह कौन सा तत्व है जो किसी भी कर्म को, जो किसी, जो किसी कर्म को क्या बनाता है? शुभ बनाता है। और शुभ का मतलब क्या होता है? शुभ का मतलब होता है गुड। इंग्लिश में शुभ को क्या कहते हैं? गुड कहते हैं। हिंदी में इसी को, शुद्ध हिंदी में इसे अच्छा कहते हैं और संस्कृत में इसे शुभ कहते हैं। क्वेश्चन नंबर दो का आंसर दीजिए फटाफट। क्वेश्चन नंबर दो का आंसर दीजिए, दो का आंसर दीजिए फटाफट। क्वेश्चन नंबर दो का आंसर दीजिए। क्या बात है, क्या बात है। अब आपको देखो आसान करना, अब इस प्रश्न को सॉल्व करना अब कितना आसान हो गया। क्यों आसान हो गया? क्योंकि आप अच्छी तरह जानते हो कि एरिस्टिपस जो है, एरिस्टिपस जो है वो सुखवादी थे। एरिस्टिपस क्या है? एरिस्टिपस सुखवादी है। और सुखवादी होता ही कौन है? सुखवादी वही होता है जो किसी भी कर्म के अच्छे, उचित और अनुचित होने का, उचित और अनुचित होने का आधार किसे मानते हैं? प्राप्त होने वाले सुख को आधार मानते हैं। किसको आधार मानते हैं? कि अगर सुख मिल गया, सुख मिल गया, अगर सुख मिल गया तो कर्म उचित है, और सुख नहीं मिला तो कर्म अनुचित है। समझ में आ रही बात? तो बिल्कुल सही पकड़े हैं, इसका राइट आंसर है सुख। ध्यान रखना, जो लोग बाद में जुड़े हैं वो जरूर शुरुआती वाला जो 15-20 मिनट का जो मेरा एक्सप्लेनेशन था उसको जरूर देख लेना, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, एरिस्टिपस के अनुसार सुख से तात्पर्य है। एरिस्टिपस के अनुसार सुख से तात्पर्य है भौतिक सुख, आध्यात्मिक सुख, भौतिक व आध्यात्मिक सुख, भौतिक सुख जिसमें आध्यात्मिकता का समावेश हो। जल्दी आंसर दीजिए, क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर दीजिए फटाफट। क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर दीजिए और क्लास को शेयर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए ताकि आपके जो अन्य भाई बहन हैं, आपके अन्य साथी जो हैं, उन साथियों को भी इस परीक्षा, इस क्लास का लाभ मिले। क्योंकि ध्यान रखना, ज्ञान बा-, बांटने से बढ़ता है। आप जितना क्लास को शेयर करोगे उतने ही आपके दोस्तों को लाभ होगा, और दोस्तों को लाभ हुआ तो उनके दिल से दुआ निकलेगी, और दुआ निकलेगी तो आप ही के काम आएगी वो परीक्षा के अंदर। देखो आंसर आ रहा है, सुमन तिवारी सी आंसर दे रही है, कोई डी आंसर दे रहे हैं, अधिकतर लोग बाग डी आंसर दे रहे हैं। एरिस्टिपस के अनुसार सुख से तात्पर्य है, बी आंसर भी आ रहा है, आध्यात्मिक सुख, आध्यात्मिक सुख, मुकेश चंद्र मीना, उगंता, डी आंसर बहुत बहुत ही मुस्तैदी के साथ दिया जा रहा है। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। बस ये गलतफहमी में मत रह जाना, ये गलतफहमी में मत रह जाना। REET का सपना प्रधान मीणा, तू मेरा पुराना स्टूडेंट है, करेंगे भैया कोशिश। अब भी जिसने क्वेश्चन को ड-, किसकी बात हो रही है? एरिस्टिपस की बात हो रही है। और अब भी मैंने आपको कुछ चीज बताई थी, अभी मैंने कोई चीज बताई थी, और देखो इस क्वेश्चन का आंसर।
सेरेनेक्स एरिस्टिपस स्थूल सुखवादी हैं। क्यों है? क्योंकि केवल भौतिक या शारीरिक सुख को मानते हैं, अर्थात मानसिक और आध्यात्मिक सुख को स्वीकार नहीं करते हैं। मानसिक और आध्यात्मिक सुख को स्वीकार नहीं करते हैं। और अब देख लो क्वेश्चन क्या पूछा गया था और तुम क्या आंसर दे रहे हो। प्रधान कहा गया? प्रधान, प्रधान देख ले, इसका सही आंसर है भौतिक सुख। क्यों? क्योंकि ये स्थूल सुखवादी है, केवल भौतिक और शारीरिक सुखों को ही क्या देते हैं? महत्व देते हैं। शारीरिक सुखों को ही क्या देते हैं? महत्व देते हैं। समझ में आ गया क्या? कोई problem? No problem. Any problem? अब इसका आंसर सही आ रहा है। प्रधान देख ले, सारे डी नहीं है, बस वो दो तीन डी आ जाते हैं तो आपको भी ये लगता है कि अगला भी डी ही होगा, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर है भौतिक सुख। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरिस्टिपस सुखों में अधिकता का आधार क्या मानते हैं? यानी कोई सुख, देखो एरिस्टिपस जो है वो सुखों के अंदर मात्रात्मक भेद स्वीकार करते हैं। सुखों में कौन सा भेद स्वीकार करते हैं? मात्रा का भेद स्वीकार करते हैं। कौन सा भेद? मात्रात्मक भेद स्वीकार करते हैं। और ये बोलते हैं कि सुख ज्यादा और कम होते हैं। मात्रात्मक भेद का मतलब क्या होता है? मात्रात्मक भेद का मतलब ही क्या होता है कि ज्यादा और कम, ज्यादा और कम, ज्यादा और कम की बात हो रही है, ज्यादा और कम की बात हो रही है। और अभी मैंने आपको बताया था कि ज्यादा और कम का आधार क्या है। अवधि को मानते हैं आधार, व्यापकता को मानते हैं, तीव्रता को मानते हैं, या तीनों को मानते हैं। हुडा कोशिश करेंगे डालने की, कोशिश करेंगे। पवन निर्वाण ने आंसर दिया बी। युवराज म्यूजिक आज जल्दी जा रहा है, मुझे लगता है इसका डेटा खत्म हो गया, इसके मोबाइल का भी और इसका खुद का भी डेटा खत्म हो गया। मोबाइल का तो डेटा खत्म हो गया और खुद की बैटरी खत्म हो गई। बिल्कुल सही आंसर है। मैंने अभी अभी बताया था आपको कि तीव्रता को एरिस्टिपस जो है, सेरेनेक्स जो है, वो तीव्रता को क्या मानते हैं? तीव्रता को भी किस को ही किसी कर्म के ज्यादा या कम होने का आधार मानते हैं। तो इसका राइट आंसर हो गया तीव्रता। नेक्स्ट क्वेश्चन, एपिक्यूरियनवाद का प्रतिपादक था, जल्दी से बताइए आप।
बधाई हो भाई साहब, बधाई हो आप सभी लोगों को। धर्मपाल बिल्कुल सही कह रहा है, मैंने भी चेक कर लिया कि अब हमारा चैनल छह हजार ही हो चुका है, हम छह हजार ही मनसबदार बन चुके हैं। आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। पांच, एक सौभाग्य की बात है, एक, एक संयोग की बात है कि पांच हजारी भी मेरी क्लास के समय हुआ था और छह हजारी भी मेरी क्लास के समय हुआ था। अर्थात कार्य तो कर रहे हैं बाकी हमारे सारे मित्र, और पता नहीं क्यों श्रेय मुझे मिल रहा है, है? तो आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। हमारा परिवार जो है वो छह हजार ही हो गया है और छह हजार ही प्लस हो गया है, देख लीजिए, मैंने देख लिया छह हजार से भी ज्यादा हो गया है। ठीक है, मान सिंह को भी दस हजार सात हजार बाद में मिला था, तो हम तो हम तो बहुत जल्दी जो है वो दारा शिकोह का दारा शिकोह का लक्ष्य ले रहे हैं। और मुगल काल में सबसे बड़ा मनसब किसका था? दारा शिकोह का था, साठ हजार का मनसब। बहुत बहुत शुभकामनाएँ आपको, बहुत बहुत। और इसी बात पे एक बार क्लास को खींच कर, दबाकर, दिल खोल कर इसको शेयर कर दो, मजा आ जाएगा, मजा आ जाएगा। आंसर दीजिए भाई साहब इसका। चौथे का बी आंसर, धर्मा भी बी आंसर दे रहा है, सुकरात एपिक्यूरियनवाद का प्रतिपादक था, मैंने अभी भी आपको बताया है। बिल्कुल राधेश्याम मुंडोतिया, तू भी मेरा पुराना स्टूडेंट है, यस, नाम याद है मेरे को। सी आंसर दे रही है उगंता, एपिक्यूरस। जय हिंद, जय राजस्थान, जय भारत। पार्टी बनेगी, पार्टी होएगी, चिंता मत करो। जब तुम लोग पास होके, हमारे नंबर आपके पास में है, हमारे Telegram channel आपके पास में है, आपके उसका एड्रेस आपके पास में है, हैं, तो आप चिंता मत करो, हमारे को पता चल जाएगा। और जिस दिन रिजल्ट आएगा और जिस दिन परीक्षा हो जाएगी, और परीक्षा होने के बाद तुम मुझे मैसेज करोगे कि इतने सही हुए हैं, और तब मैं बताऊँगा कि इतने हमारे पढ़ाए हुए प्रश्नों में से आए हैं, और फिर तुम फिर देना मजे। शोभा विश्नोई, मनु, सी, बिल्कुल सही आंसर है सी। मैंने अभी अभी बताया था कि एपिक्यूरियनवाद जो है वो एपिक्यूरस का दिया हुआ था। किसका दिया हुआ था? एपिक्यूरस का दिया हुआ था, जिसे परिष्कृत सुखवादी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? परिष्कृत सुखवादी कहा जाता है। समझ में आ गई क्या बात आपको? नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन, अरे ले क्या लिखा है धर्मपाल?
गुरुजी मैं तो आपको देखने आया था, मुझे तो याद आ रही थी आपकी, मैं तो REET की कर रहा हूं, थैंक्स। अच्छा भाई, अच्छी बात है, तो तेरे को REET के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। और ये ग्रेड सेकंड होते ही हम REET पे काम करना शुरू कर देंगे, तो चिंता मत कर, तेरे भी काम आ जाएंगे हम बहुत जल्दी। बहुत हार्ड, बहुत हार्ड, बहुत हार्ड, हार्ड वर्क से ही आपको लाभ मिलेगा, ध्यान रखना। बिल्कुल सही आंसर है, अभी भी मैंने लास्ट क्वेश्चन में दे दिया था, लास्ट क्वेश्चन में इसका आंसर बता दिया था कि एपिक्यूरियनवाद परिष्कृत सुखवादी माने जाते हैं। समझ में आ गई बात आपको? तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। एपिक्यूरस के मतानुसार शारीरिक सुख वांछनीय नहीं है। वांछनीय का मतलब क्या होता है, ढंग से समझना। वांछनीय का मतलब होता है इच्छा करने योग्य, इच्छा करने योग्य। वांछनीय शब्द का मतलब होता है इच्छा करने योग्य। तो बताइए एपिक्यूरस क्यों कहता है कि शारीरिक सुख वांछनीय नहीं है? थैंक यू लवलीएस्ट। वांछनीय क्यों नहीं है? शारीरिक सुख वांछनीय नहीं है, बोले तो, बोले तो सातवें का आंसर है बी। हाँ बी। देखो अब क्या आंसर दे रहे हो आप, वो समझाया नहीं होता तो ये आंसर क्या, सर इतने हार्ड क्वेश्चन ये तो कभी पढ़े ही नहीं। अब पढ़ ले बेटे, अब पढ़ ले अंशुल, अब पढ़ लो, इसीलिए तो लेके आया हूं मैं, क्योंकि हम जब एग्जाम जो है, परीक्षा का हॉल जो है वो एक रणभूमि है, और रणभूमि पर हमें पूरी तैयारी के साथ जाना चाहिए। हमारे सारे हथियार हमारे पास होने चाहिए, मंजे हुए होने चाहिए, इसलिए कहीं पर भी किसी भी प्रकार की कोई कसर ना रह जाए, ये याद रखना। इसलिए आपको वो प्रश्न करवाए जा रहे हैं जो प्रश्न सिलेबस से रिलेटेड तो है, लेकिन नॉर्मली कक्षाओं में नहीं पढ़ाए जाते हैं, ठीक है ना। बी आंसर है, बिल्कुल सही है। ये कहते हैं कि शारीरिक सुख जो होते हैं, शारीरिक सुख जो होते हैं वो कैसे होते हैं, वो क्षणिक होते हैं। रसगुल्ला तब तक ही सुख देता है जब तक आपके जीभ पर है, जैसे ही जीभ के अंदर गया वो सुख भी क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। और रसगुल्ला खाना एक क्या है, रसगुल्ला खाना एक शारीरिक सुख है। इसलिए शारीरिक सुख क्षणिक होते हैं, क्षणभंगुर होते हैं, थोड़ी देर में ही समाप्त हो जाते हैं। इसीलिए एपिक्यूरस कहते हैं कि शारीरिक सुखों को वांछनीय नहीं मानना चाहिए, उनकी इच्छा नहीं करनी चाहिए। समझ में आ रही बात आपको? नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ अभी इसीलिए तो पढ़ाया है मैंने। एपिक्यूरस के अनुसार कौन सी इच्छा की पूर्ति सुखमय जीवन के लिए अनिवार्य है? मैंने यह भी अभी समझा दिया आपको।
कोशिश कर रहे हैं भाई मनु, कोशिश कर रहे हैं, और कोशिशें अक्सर कामयाब हो जाती है और वादे अक्सर टूट जाया करते हैं। हाँ, ये अवस, ये जो अश्विनी बिड्डा है, ये खुद की फोटो क्यों भेज रहा है? <laughs> ये खुद की फोटो को इमोजी के रूप में क्यों भेज रहा है? सी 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 सी, हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल यही हमारा सुख है, यही हमारा सुख है। चुपचाप देख लो अब भी मैंने क्या पढ़ाया था आपको। आप लोग क्या पढ़ते हो यार, जिस समय पढ़ते पढ़ना चाहिए उस समय पता नहीं तुम कहां घूमते रहते हो। मैंने आपको बताया था कि दो प्रकार की इच्छाएं होती है, स्वाभाविक इच्छाएं और कृत्रिम इच्छाएं। स्वाभाविक इच्छाएं मनुष्य की प्रवृत्तियों से संबंधित होती है, भूख प्यास आदि। अच्छा तू भी भारद्वाज, मैं भी भारद्वाज, आजा हम दोनों भारद्वाज बनाए, ठीक है। आप तो मेरे भी चाचा जी निकले। <laughs> तो अन, अन, ढंग से समझना, दो प्रकार की इच्छाएं होती है। मैंने अभी बताया था आपको कि स्वाभाविक इच्छाएं जो होती है, भूख प्यास आदि, इनको अगर तरीके से पूरा किया जाए तो व्यक्ति का जीवन सुखी होता है। और कृत्रिम इच्छाएं जो होती है वो कभी भी पूरी नहीं करनी चाहिए उनको, क्योंकि वो अंत में जाके दुख देती हैं। इसीलिए देखो मैंने राइट का निशान लगाया था, इसीलिए ध्यान रखना कृत्रिम इच्छाओं को महत्व नहीं देते हैं ये। ये केवल किन को महत्व देते हैं? ये केवल, ये केवल और केवल किन्हें? ये केवल स्वाभाविक इच्छाओं को महत्व देते हैं। ये कहते हैं कि स्वाभाविक इच्छाओं का पालन करना ही, स्वाभाविक इच्छाओं की पूर्ति करना ही यही अनिवार्य है। कृत्रिम इच्छाओं की पूर्ति करना अनिवार्य नहीं है। ये सिर्फ ये कह रहे हैं कि अगर आपको करनी है पूर्ति तो कर लो, बाकी, बाकी अनिवार्य तो नहीं है। समझ में आ गया क्या? कोई प्रॉब्लम? क्लास को शेयर कर लो और भाई साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन, एपिक्यूरस के अनुसार कौन से भय व्यक्ति के सुखों में बाधक हैं? आ जाओ भाई साहब, कौन से भय व्यक्ति के सुखों में बाधक है? मृत्यु का भय, ईश्वर का भय, भविष्य का भय, सुख समाप्ति का भय या बंधन का भय? क्वेश्चन का नंबर नहीं डाल रहे हो तुम लोग आजकल, क्वेश्चन का नंबर नहीं डाल रहे हो। क्वेश्चन का नंबर आठ है, आपने अभी तक इस नो है, इसका नंबर नहीं डाला। मेरे बॉडी लैंग्वेज के जैसे मेरा नेचर भी अच्छा है। <laughs> नाइन का सी। हम्म, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत जोरदार बात है, बहुत जोरदार बात है। टप्पे मत मारो, सुन लो अब ढंग से, ध्यान रखना। ये कहते हैं कि सुखों में बाधक, एपिक्यूरस कहते हैं कि सुखों में बाधक, सुखों में बाधक दो चीजें हैं, दो प्रकार के जो भय हैं वो सुखों में बाधक है। सुखों में क्या है? बाधक। हमारे व्यक्ति के सुख में कौन बाधाएँ पैदा करते हैं? दो प्रकार की, दो प्रकार के भय हैं, दो भय हैं। कौन कौन से भय हैं? एक भय तो है, एक भय तो है मृत्यु का भय, मृत्यु का भय। एक भय का नाम है मृत्यु का भय, और एक भय है ईश्वर का भय, ईश्वर का भय। देखो है कि नहीं है? मरने के डर के कारण हम क्या करते हैं? ये मरने का डर जो है वो हमको हमारी इच्छाओं से क्या कर देता है? हमारी इच्छाओं की पूर्ति करने से, हमारे सुखों की, हमको सुख प्राप्त करने से रोक देता है मृत्यु का भय, है ना। तो मृत्यु का भय सुख में बाधक है। नंबर दो, ईश्वर का भय। अरे हम बहुत सारे, बहुत सारे हमारी इच्छाओं को इसलिए त्याग देते हैं क्योंकि भगवान इसका दंड देगा, क्योंकि ये समाज और धर्म के विरुद्ध है। लेकिन ये कहते हैं कि दोनों ही भय अनुचित हैं, क्योंकि मृत्यु का भय इसलिए, इसलिए अनुचित है क्योंकि ये जो शरीर है ना, आत्मा नाम की तो कोई चीज होती नहीं है, आत्मा नाम की कोई चीज नहीं होती है, और जो केवल शरीर होता है, और शरीर जो है वो अणुओं से बना हुआ है। किससे बना हुआ है? अणुओं से बना हुआ है, और अणुओं से बनी हुई जो अणुओं से बना हुआ है, और अणु कभी भी स्थायी रूप से बंधकर एक साथ बंधकर नहीं रह सकते, ये एक दिन अलग होते ही हैं, इसी को मरना कहते हैं। तो ये तो स्वाभाविक सी चीज है। जो आदमी, जो आदमी इसी को मृत्यु पर विजय प्राप्त करना कहते हैं, जो आदमी ये मान लेता है कि मृत्यु कुछ होती ही नहीं है, एक स्वाभाविक चीज है, जैसे जन्म एक स्वाभाविक चीज होती है, वैसे ही मृत्यु भी एक स्वाभाविक चीज है। जैसे कोई ग-, जैसे कोई कपड़ा फटता है वैसे ही शरीर भी खत्म हो जाता है, तो फिर आदमी डरता नहीं है, ठीक है। और डर, ये डर निकल गया तो फिर जीवन आनंदमय हो जाता है। और ईश्वर का भय, वो कहते हैं ईश्वर नाम की कोई चीज होती नहीं है, ईश्वर तो कोई चीज होती नहीं है, जो भी है वो सब ये संसार अणुओं से बना हुआ है और इनके हर अणु के अपने स्वभाव है, इस स्वभाव के अनुसार कार्य करता है। ये जो सिद्धांत है ये बहुत हद तक, बहुत हद तक ये सिद्धांत जो है वो चार्वाक के समान है। इसीलिए मृत्यु का भय और ईश्वर का भय, ये दो सुख हैं जो व्यक्ति को, ये दो भय ऐसे हैं जो व्यक्ति को सुख प्राप्ति में बाधक होते हैं। ठीक है भाई, चलिए भाई साहब नेक्स्ट क्वेश्चन। सामान्य सुख की अवधारणा का संबंध है, जल्दी से आंसर दीजिए।
सामान्य, अब हो गए भाई साहब वो एपिक्यूरस वगैरह अरिस्टिपस, इतना ही बहुत है। आप तो अब आंसर दो, अब वो है जो आपने पढ़ पढ़ लिए हैं, जल्दी से आंसर दो, जल्दी से आंसर दो। सामान्य सुख की अवधारणा का संबंध किससे है? बेंथम से, जे एस मिल से, सिजविक से या सभी से? A B D A D C, सब लिख दो बस तुम तो। ए सी, अब सुन लो, ये जो सिद्धांत है ये सिद्धांत जे एस मिल का सिद्धांत है। सामान्य सुख किसे कहते हैं? ये कहते हैं, मिल कहते हैं एक व्यक्ति का सुख, एक व्यक्ति का सुख जो है, एक व्यक्ति का सुख जो है वो उसके लिए शुभ है, उसके लिए शुभ है। अगर एक व्यक्ति का सुख उसके लिए, हर व्यक्ति का सुख अपने अपने लिए सुख शुभ होता है, अच्छा होता है, तो ऐसे नियम के अनुसार कार्य करो जिस नियम से सभी को क्या मिल सके, अधिक से अधिक लोगों को क्या मिल सके, सुख मिल सके। उन नियमों को ही सामान्य सुख कहा जाता है। समझ में आ गया? क्वेश्चन को ढंग से याद कर लेना। सामान्य सुख का मतलब होता है एक ऐसा सुख, एक ऐसा नियम जिस नियम को मानने पर सभी लोग क्या होते हैं, सभी लोगों का लाभ होता है, सभी लोगों को खुशी मिलती है, सभी लोगों को सुख मिलता है। ऐसे सुख को ही सामान्य सुख कहा जाता है। इस और इसी सिद्धांत को, इस सिद्धांत को स्वीकार किया है किसने? जे एस मिल ने स्वीकार किया है। समझ में आ गया? नेक्स्ट क्वेश्चन, चार्वाक के अनुसार सर्वोच्च मूल्य है। यह भारतीय सुखवाद से संबंधित क्वेश्चन है। चार्वाक के अनुसार सर्वोच्च मूल्य है, हाँ सही पकड़ी है। चार्वाक के अनुसार सर्वोच्च मूल्य है धर्म का, मोक्ष का, काम का, या इनमें से किसी नहीं का। SST point ही मेरा कोचिंग सेंटर है।
बिल्कुल डेली क्लास हो रही है, आप चैनल से जुड़े रहिए, क्लास डेली हो रही है, क्लास डेली हो रही है। काम काम काम, बिल्कुल सही बात है। चार पुरुषार्थ होते हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। ये चार पुरुषार्थ होते हैं। चार्वाक दर्शन कहता है कि धर्म कोई पुरुषार्थ नहीं होता है, धर्म कोई पुरुषार्थ नहीं होता, क्योंकि धर्म में नैतिकता होती है, धर्म में वैदिक कर्मकांड होते हैं, और वैदिक कर्मकांड जो है वो देवताओं और यज्ञों जैसे अंधविश्वासों पर आधारित है, और नैतिक नियम व्यक्ति को सुख देने की बजाय दुख दे देते हैं। जो लोग झूठ बोलते हैं, चार्वाक बोल रहा है कि जो लोग झूठ बोलते हैं, गुड इवनिंग सुमन, जो लोग झूठ बोलते हैं वो वो बहुत यश कमाते हैं, और जो सच बोलते हैं वो पिटके आते हैं। इसलिए धर्म नाम का कोई पुरुषार्थ नहीं होता है। पहले ऑनलाइन पढ़ो, है, धर्म नाम का कोई पुरुषार्थ नहीं होता है। मोक्ष किसे कहते हैं? मोक्ष की परिभाषा है कि जन्म मरण के चक्र की समाप्ति हो जाना, अखंड आनंद की प्राप्ति हो जाना, दुखों की पूर्णतः समाप्ति हो जाना। चार्वाक कहते हैं कि दुखों की पूर्णतः समाप्ति तो केवल एक ही दिशा, एक ही दशा में होती है, और दुखों में पूर्णतः समाप्ति, दुखों की पूर्णतः समाप्ति जो है, दुखों की पूर्णतः समाप्ति, पूर्णतः समाप्ति जो है वो केवल और केवल, पूर्णतः समाप्ति केवल और केवल किसमें होती है? केवल मृत्यु की स्थिति में होती है। इसलिए चार्वाक कहते हैं मृत्यु ही क्या है? मोक्ष है। मरणमेव अपवर्ग है, मृत्यु ही अपवर्ग है, मृत्यु ही मोक्ष होता है। ये कौन कहते हैं? चार्वाक कहते हैं। लेकिन मृत्यु प्राप्त करने योग्य नहीं होती, व्यक्ति के जीवन का लक्ष्य नहीं हो सकता, इसलिए मोक्ष भी पुरुषार्थ नहीं है। केवल दो पुरुषार्थ हैं, कौन कौन से? अर्थ और काम। और काम का मतलब होता है सुख। काम इच्छाओं से, कामना यानी इच्छाएं, इच्छाओं की पूर्ति करने से व्यक्ति को सुख मिलता है, इच्छाओं की पूर्ति करने से व्यक्ति को सुख मिलता है, ठीक है। इसलिए और सुख जिसमें आता है उसी को परम पुरुषार्थ माना जाता है। क्या माना जाता है? परम पुरुषार्थ माना जाता है। इसलिए चार्वाक कहते हैं कि यही परम पुरुषार्थ है, और परम पुरुषार्थ को ही सर्वोच्च मूल्य कहते हैं, परम पुरुषार्थ को ही सर्वोच्च मूल्य कहते हैं। अर्थ जो है धन, अर्थ का मतलब धन, ये धन जो है ये भी व्यक्ति के सुखों में सहायक होता है, सुखों में सहायक होता है, इसीलिए सहायक होता है, इसीलिए यह भी पुरुषार्थ है, इसका भी मूल्य है, लेकिन ये साधन पुरुषार्थ है। कैसा पुरुषार्थ है? साधन पुरुषार्थ है, ठीक है ना।
हाँ, केवल दस दिन ही बचे हैं, अंतिम दस दिन, ढंग से पढ़ लो, काम हो जाएगा। और इसका राइट आंसर क्या हो गया? सर्वोच्च मूल्य पूछ रहा है। सर्वोच्च मूल्य तो केवल काम का है, अर्थ जो है वो सहायक मूल्य रखता है। समझ में आ गया? <laughs> मैं केवल history और philosophy पढ़ाता हूं रे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेंथम के सुखवादी गणक का कौन सा तत्व है जो उसके सिद्धांत को सर्वा स्वार्थवादी सुखवादी से भिन्न करता है? जल्दी से आंसर दो, क्वेश्चन ढंग से पढ़ो। बेंथम के सुख सुख कलन या सुख गणक का कौन सा तत्व है जो उसके सिद्धांत को स्वार्थवाद से भिन्न बनाता है, स्वार्थवादी सुखवाद से भिन्न बनाता है? हाँ सही पकड़े हैं, जल्दी आंसर दो, जल्दी आंसर दो, जल्दी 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 जल्दी। बेंथम के सुखवादी गणक का कौन सा तत्व ऐसा है जो उसके सिद्धांत को यानी उसके उपयोगितावाद को स्वार्थ से, स्वार्थवादी सुखवाद से भिन्न बनाता है? निर्वाण ने दिया है सबसे पहले आंसर सी, विस्तार। डीएसपी सरकार दो, एसवी कुमारी विस्तार, पवन निर्माण विस्तार, संजय वशिष्ठ बी, उत्पादकता। देखो रे भाई साहब, बेंथम कहता है, बेंथम कहता है कि दो, बेंथम जो है वो बेंथम सुखों में, सुखों में केवल मात्रात्मक भेद स्वीकार करता है, सुखों में केवल मात्रात्मक भेद स्वीकार करता है, केवल मात्रात्मक भेद स्वीकार करता है। अर्थात वो कहता है कि सुख में केवल ज्यादा और कम का ही भेद होता है, लेकिन तय ये प्रश्न ये उठता है कि ज्यादा और कम का निर्धारण कैसे करोगे? तो इसलिए ज्यादा और कम का निर्धारण करने के लिए बेंथम ने एक सिद्धांत दिया है, और उस सिद्धांत को ही क्या कहा जाता है? सुख गणक, सुख कलन, सुख गणक भी कह सकते हो, सुख कलन का सिद्धांत भी कहते हो। और उसके अंदर वो सात मापदंड बताता है। कितने मापदंड? सात मापदंड बताता है। तीव्रता, दिख रहा है ना, तीव्रता, अवधि, निकटता, निश्चितता, निश्चितता, निकटता, निश्चितता, उत्पादक, शुद्धता, शुद्धता, उत्पादकता, और व्यापकता या विस्तार, विस्तार कह लो और इसी को क्या कह सकते हो, व्यापकता भी कह सकते हो, व्यापकता भी कह सकते हो। ध्यान रखना, तीव्रता का मतलब होता है कि यदि आपके पास दो ऑप्शन है, एक ऑप्शन यह है कि आप, एक ऑप्शन ऐसा है जिससे एक कर्म ऐसा है जिसको करते ही आपको सुख मिल जाता है, एक कर्म ऐसा है जिसको करने के बाद में धीरे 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 सुख मिलता है। तो जिसमें तीव्रता ज्यादा है उस कर्म को करना, ये पहला है। अवधि, एक कर्म है जिसको करने से आपका सुख जो दो घंटे रहता है, एक कर्म ऐसा है जिसको करने से आपका सुख दो दिन तक रहता है। तो जिसमें ज्यादा दिन तक, ज्यादा अवधि तक जो आपको सुखी बनाए रखे उस कर्म को करना। निकटता, एक एक कर्म ऐसा है जिसको करने से आपको आज ही सुख मिल जाएगा और एक कर्म ऐसा है जिसको करने से आपको आपको छह महीने बाद सुख मिलेगा। समझ में आ रहा है? तो बेंथम कहते हैं कि दूरवर्ती सुखों के लिए निकटवर्ती सुखों को त्यागना समझदारी नहीं है, इसलिए निकटता का ध्यान रखो, पहले जो सुख मिल जाए उसको पहले प्राप्त कर लो। निश्चितता, एक कर्म ऐसा है जिससे प्राप्त होने वाला सुख मिल भी जाए और ना भी मिले, और एक कर्म ऐसा है जिससे निश्चित रूप से क्या मिलेगा, सुख मिलेगा, उसको ज्यादा मानते हुए उसी को करो। शुद्धता, एक कर्म ऐसा है जिसको कर्म करने से जिस, जिससे प्राप्त होने वाले सुख को, जिससे सुख प्राप्त करने के लिए आपको कष्ट भोगना पड़ता है, और एक ऐसा है जिसमें कोई कष्ट नहीं मिलता, तो जिसमें कष्ट नहीं मिलता उसे शुद्ध सुख कहा जाता है, और जिसमें कष्ट मिलता है उसे अशुद्ध सुख कहा जाता है। बेंथम कहते हैं कि ये देख लो कि आपको क्या करना है, शुद्ध सुख की बात करो, आप केवल किसकी बात करो, शुद्ध सुख की बात करो। उत्पादकता, उत्पादकता का मतलब है एक कर्म है जो आप जो किया और आपको सुख मिला और खत्म हो गया। एक कर्म ऐसा है जो आप कर रहे हो उससे फिर दूसरा एक सुख मिल रहा है, उस सुख से आपको दूसरा सुख मिल रहा है, दूसरे से आपको तीसरा सुख मिल रहा है। अर्थात जिस सुख में उत्पादन क्षमता ज्यादा होती है उस कर्म को करो, उसको ज्यादा मानो। और सबसे आखिरी के अंदर एक चीज दिया है वो है विस्तार। वही कर्म करो जिसको कर्म, जिसको अधिक से अधिक लोग जिसके अंदर शामिल हो सके। अरे एक तो होता है ईयरफोन का सुख, है ना, जो गाना सुन रहा है ईयरफोन लगा के खुद अपने आप में सुख मिल रहा है उसको, वहां पर उस गाने के सुख का अकेला उपभोक्ता है वो। जबकि एक होता है डीजे सुख, और उस डीजे सुख का मतलब क्या होता है, अधिक से अधिक लोग बाग, बाकी लोग भी उस सुख के अंदर शामिल हो जाते हैं, और सुख बांटने से बढ़ता है, ध्यान रखना। इसलिए वो सिद्धांत बेंथम के सुखवाद का, सुख गणक, सुख मूल, इसका सुख कलन का वह वह टॉपिक जो टॉपिक बेंथम को परार्थवादी बना देता है, सबको सुख बांटो तो आपका सुख बढ़ जाएगा, इस बात को यह है स्वार्थ से कहां लेके जा रहा है, सर्वार्थ की तरफ लेके जा रहा है, और यही उपयोगितावाद का आधार है। इसलिए राइट आंसर हो गया विस्तार। समझ में आ गया क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन, मिल का उपयोगितावाद बेंथम से इस अर्थ में भिन्न है कि यह मिल का उपयोगितावाद बेंथम के उपयोगितावाद से इस क्या, किस अर्थ में भिन्न है, यह बात हो रहा है। सुखों की तीव्रता में भेद मापता है, सुखों की अवधि में भेद मापता है, सुखों की निश्चितता में भेद मापता है और सुखों में गुणात्मक भेद मापता है। जल्दी से आंसर दीजिए, जल्दी से आंसर दीजिए, जितने मैं पानी पी लेता हूं, जल्दी से आंसर दीजिए। क्वेश्चन का नंबर तो डालो, तेरहवें नंबर का प्रश्न है, नंबर तो डालो, तेरहवें का D D D D D D D. क्या बात है, बिल्कुल सही बात है। मिल जो है, बेंथम जो है, वो बेंथम सुखों में, सुखों में केवल केवल मात्रात्मक भेद मानता है, ओनली मात्रात्मक भेद मानता है, डिफरेंस इन क्वांटिटी ओनली। जबकि मिल जो है, वो मिल क्या कहता है, जेएस मिल जो है वो कहते हैं कि सुखों में ज्यादा और कम का भेद तो होता ही है, यानी मात्रा का भेद तो होता ही है, मात्रात्मक भेद तो होता ही है, साथ में गुणात्मक भेद भी होता है। कौन सा भेद होता है? गुणात्मक भेद भी होता है। सुख ज्यादा और कम तो होते ही हैं, सुख अच्छे और बुरे भी होते हैं। सब सुख समान नहीं होते हैं मात गुण की दृष्टि से, कुछ अच्छे होते हैं, उत्कृष्ट होते हैं, और कुछ निकृष्ट भी होते हैं, है ना। किसी को, किसी को चक्कू मार के और मजा आता है तो बेंथम तो कह देगा अगर आ रहा है तो ले ले, क्योंकि वो मजे के अंदर मात्रा और गुणा का अच्छे और बुरे का भेद नहीं करता। लेकिन मिल कहता है कि पागल है क्या, हो सकता है कि तेरे को चक्कू मारने में, चोरी करने में मजा आता हो, हो सकता है मजा आता हो, लेकिन ये शारीरिक सुख है, इन ये सुख अंत में जाके आपको नुकसान दे देंगे। इसलिए कौन से सुख की बात करो, गुणा मात्रा का भी ध्यान रखो और गुणात्मकता का भी ध्यान रखो। सुखों में अच्छे और बुरे का भी भेद होता है। समझ में आ गया क्या? तो बिल्कुल सही आंसर हो गया आप लोगों का, बिल्कुल सही आंसर है। थैंक यू भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची एक तथा सूची दो को सुमेलित करें तथा सूचियों के नीचे जो कूट दिए हुए हैं, हैं, जो कूट दिए हुए हैं उन कूटों का सही चयन कीजिए। जल्दी से आंसर दो भाई साहब, मैं आपके बीच में से हट रहा हूं क्वेश्चन को ताकि आप पूरा प्रॉपर देख सकें। गुड नाइट संतोष।
<laughs> सुपिता गुजर तेरहवें का चार, गरिमा कुमारी चौदहवें का, चौदहवा है क्या? चौदहवें का चार, चौदहवें का सी, Uganta Gunawat B, Dharmpal B. Answer दो, आंसर दो, बी बी। तो ढंग से देख लो, हम्म, सबसे पहले देख लो, बेंथम जो है उसका सुखवाद स्थूल उपयोगितावाद कहलाता है, स्थूल उपयोगितावाद कहलाता है। मिल का जो है वो परिष्कृत उपयोगितावाद कहलाता है। सिजविक जो है वो बौद्धिक या अंतःप्रज्ञात्मक उपयोगितावादी कहलाते हैं, और रैशडल बचे हुए हैं आदर्श मूलक उपयोगितावादी कहलाते हैं। तो ए का चार किसमें है? दो में है। बी का बी, बी का दो किसमें है? इसमें है। तो इसका बिल्कुल सटीक आंसर हो गया तीन, इसका सटीक आंसर है। वर्ड्स, अरे मैं इसीलिए तो ध्यान रखना बच्चों, philosophy की खास बात है कि इसके आंसर तो सबको आते हैं, बशर्ते क्वेश्चन समझ में आ जाए। और क्वेश्चन इसलिए समझ में नहीं आता क्योंकि इसमें भाषा बदल जाती है, और जैसे ही भाषा बदलती है लोग बागों के वो भाषा नहीं पकड़ में आती है। इसलिए मैं एक ही प्रश्न को कई रूपों के अंदर आपके सामने लेके आ रहा हूं मैं। अब अगर आप उसका लाभ उठा सकते हैं तो उठा लो, नहीं उठाना चाहे तो आपकी मर्जी यार। मोए का तो मजे ले रहा है अंशुल, अब अब तो मजे लेने पे आ गए बेटा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोवैज्ञानिक सुखवाद के अनुसार मानव जीवन का शुभ क्या है? बताइए आंसर दो। मनोवैज्ञानिक सुखवाद जो है वो मनोवैज्ञानिक सुखवाद जो है अभी आपको बता चुका हूं मैं, इसके अनुसार मानव जीवन की अच्छाई, शुभ का मतलब होता है अच्छाई क्या है, मानव जीवन के लिए क्या अच्छा है, क्या अच्छा है, मनोदैहिक सुख, आत्म साक्षात्कार, मूल्यों की प्राप्ति या जैविक विकास। अच्छा अच्छा, कहीं से भी करा हो लेकिन कर तो लिया ना, जल्दी आंसर दो।
मनोवैज्ञानिक सुखवाद किसे मानता है? अभी कर देंगे पंकज, आगे जैसे ही क्वेश्चन आएगा मैं इसको बता दूंगा, बस क्लास से जुड़े रहना, आगे क्वेश्चन आएगा बौद्धिक उपयोगितावाद का। बबीता पूनिया ए आंसर दे रही है, उगंता सी आंसर दे रही है, गरिमा ए दे रही है, नीलम सी दे रही है, दिनेश ए दे रहा है, सुवालाल गुर्जर ए दे रहा है, सुनीता मीना ए बता रही है, उगंता सी बता रही है, रामनिवास जाट ए बता रहे हैं। तो ढंग से समझ लो रे भाई साहब, ये क्वेश्चन बहुत इजी है। सभी कुमारी क्वेश्चन तो इजी है, भाषा थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी कर दी मैंने, आई बात समझ में? अब अगर आपने भाषा नहीं पकड़ी, philosophy तो भाषा से ही समझ में आती है, और अगर भाषा नहीं पकड़ी है तो मामला गड़बड़ हो जाएगा। मनोवैज्ञानिक सुखवाद, ये वो सिद्धांत है जो ये कहता है, ये वो सिद्धांत है जो ये कहता है कि सुख प्राप्त करना ही, सुख प्राप्त करना ही, सुख प्राप्ति ही व्यक्ति का स्वभाव है। व्यक्ति का क्या है? स्वभाव है, स्वभाव है और शुभ है, शुभ है। ये मनोवैज्ञानिक सुखवाद कहता है। लेकिन अब ढंग से समझना, अब ढंग से समझना, सुख का मतलब क्या होता है। सुख के अंदर दोनों ही प्रकार के सुख आते हैं, शारीरिक सुख भी आते हैं, शारीरिक सुख भी आते हैं और मानसिक सुख भी आते हैं। शारीरिक और मानसिक दोनों प्रकार के सुख आते हैं। और देखो पहले ऑप्शन में मैंने मनोदैहिक शब्द का प्रयोग किया है। मन का मतलब मानसिक सुख और दैहिक का मतलब शारीरिक सुख। समझ में आ गया? तो मनोवैज्ञानिक सुखवाद तो ये कहता है, वो अंतर नहीं करता है, वो कहता है कि मनुष्य दोनों ही प्रकार के सुख मांगता है। एक तो शारीरिक सुख तो मांगता ही मांगता है, मानसिक सुख भी मांगता है। जब पेट भर जाता है ना, तब वो नींद की बात करता है, तब वो यश की बात करता है। समझ में आ रही बात? ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोदैहिक सुखवाद आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि आप सुख के पीछे भागते हैं तो आप उसे प्राप्त करने में असफल होते हैं। यह निम्नलिखित में से कौन सा एक विरोधाभास है? साइकोलॉजी जैसी नहीं है ये, साइकोलॉजी की मम्मी है, मम्मी। साइकोलॉजी की क्या है? मम्मी है। Philosophy is the mother of all sciences. सोलह का आंसर दो फटाफट।
इस सिद्धांत को क्या कहा जाता है कि जितना सुख के पीछे भागोगे, सुख तुमसे उतना ही दूर भाग जाएगा। इसलिए सुख पाने के लिए सुखों को भूलना ज़रूरी है। तो विरोधाभास आ गया ना? विरोधाभास आ गया। और इस विरोधाभास को कहते हैं सुखवाद का विरोधाभास। है, सुख का विरोधाभास। <laughs> सुख का विरोधाभास, सुख का विरोधाभास किसे कहते हैं? इसी सिद्धांत को कहते हैं कि जितना सुख के पीछे भागोगे, वास्तविक सुख पाना के लिए आपको सुख को भूलना पड़ता है। सही बात है, सिजविक का सिद्धांत है ये। ये सिजविक का सिद्धांत है, उपयोगितावादी है सिजविक। और सिजविक कहते हैं, सिजविक कहते हैं कि इसी का सिद्धांत है सुख का विरोधाभास, सुख का विरोधाभास। और सुख का विरोधाभास कहता है कि अगर कोई व्यक्ति, हर व्यक्ति सुख जीवन का सर्वोच्च लक्षण है, सर्वोच्च मूल्य है सुख का, सुख जीवन का आदर्श है, सुख प्राप्त करना व्यक्ति का, व्यक्ति के जीवन का कर्तव्य है। लेकिन ये बात जो है, इसको नैतिक सुखवाद कहते हैं। सुख प्राप्त करना व्यक्ति के जीवन का कर्तव्य है, इसको नैतिक सुखवाद कहते हैं। लेकिन सिजविक जो है, सिजविक के अलावा जो मिल और बेंथम है, ये दोनों इस, ये दोनों कहते हैं कि व्यक्ति को सुख की कामना इसलिए करनी चाहिए क्योंकि व्यक्ति स्वभावतः सुख को मानता है। खूब सारे क्वेश्चन है, अभी तो आधे भी नहीं हुए, अभी तो आधे भी नहीं आए, ठीक है। स्वभावतः सुख की कामना करता है, वो मनोवैज्ञानिक सुखवाद के आधार पर नैतिक सुखवाद की स्थापना करते हैं और सिजविक मनोवैज्ञानिक सुखवाद का विरोध करते हैं। यह ध्यान रखना, सिजविक मनोवैज्ञानिक सुखवाद का विरोध करते हैं। सिजविक कहते हैं मनोवैज्ञानिक सुखवाद का विरोध करते हैं। कौन? सिजविक। ये कहते हैं कि व्यक्ति हमेशा सुख की कामना नहीं करता है, वो वस्तुओं की कामना करता है जिनसे वो उसे सुख की प्राप्ति होती है। वो वस्तुओं की कामना करता है, सुख की कामना नहीं करता। अगर व्यक्ति के दिमाग में हमेशा सुख की भावना रहेगी तो उसे सुख मिलेगा ही नहीं। और अक्सर ऐसा होता है कि जब व्यक्ति सुख की कामना करता है उस समय सुख को भूल जाता है। अर्थात यह कथन बिल्कुल गलत है कि व्यक्ति के दिमाग में हमेशा सुख की भावना रहती है और व्यक्ति हमेशा सुख से प्रेरित होकर ही कोई कर्म करता है, यह बिल्कुल असत्य अवधारणा है। कौन कहता है? सिजविक कहता है। इसी सिद्धांत को क्या कहा जाता है? सुख का विरोधाभास कहा जाता है। समझ में आ गया क्या? कोई problem? No problem. Next question, चेतना स्वयं शरीर का उप उत्पाद है, मत बताइए किसका मत है ये? न्याय दर्शन का, चार्वाक दर्शन का, जैन दर्शन का, बौद्ध दर्शन का।
जल्दी आंसर दो, जल्दी आंसर दो। ऐसा मुझे भी लगता है हेमंत, ऐसा मुझे भी लगता है, और ऐसा लगता है तो लगने में कोई बुराई भी नहीं है, कॉन्फिडेंस ही आता है इससे तो। बी डी बी, बिल्कुल। पहले इस क्वेश्चन को, ये तो सही है, पहले इस क्वेश्चन का मतलब समझ लो। ये कहता है चेतना शरीर का उपोत्पाद है। ध्यान रखना, चार्वाक के अलावा जो अन्य भारतीय दर्शन है, थैंक यू भैया, चार्वाक के अलावा जो अन्य भारतीय दर्शन है, वो अन्य भारतीय दर्शन जो है वो कहते हैं कि चेतना जो है ना, चेतना आत्मा का गुण होता है। किसका होता है? आत्मा का गुण होता है। अदर जो फिलोसफीज हैं भारतीय दर्शन में, जो अन्य philosophy है वो कहती है कि चेतना आत्मा का गुण होता है, ठीक है। लेकिन चार्वाक इस बात को स्वीकार नहीं करता। चार्वाक कहता है, चार्वाक आत्मा को नहीं मानता, चार्वाक आत्मा को नहीं मानता है, नहीं मानता। तो फिर क्वेश्चन उठता है कि जब आत्मा होती नहीं है तो शरीर में चेतना कहां से आती है? जब आत्मा होती नहीं है तो शरीर में चेतना कहां से आती है? तब चार्वाक कहता है कि जिन चार तत्वों से, पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु, जिन चार तत्वों से शरीर बना है, वही चार तत्व जब इस शरीर के अंदर किसी विशेष अनुपात में मिल जाते हैं, किसी विशेष अनुपात में मिल जाते हैं, तो शरीर में चेतना उत्पन्न हो जाती है। जैसे पान, सुपारी, कत्था, चूना, किसी के अंदर भी लाल लाल रंग नहीं है, लेकिन ये चारों जब किसी विशेष अनुपात में एक दूसरे से मिल जाते हैं तो मिलने के बाद उसमें लाल रंग पैदा हो जाता है, एक नया गुण पैदा हो जाता है, एक नया गुण पैदा हो जाता है, उसी को क्या कहा जाता है? तो ठीक वैसे ही, ठीक वैसे ही शरीर के ये चार तत्व जो है वो एक दूसरे के अंदर जब विशेष अनुपात में जुड़ जाते हैं तो शरीर में चेतना उत्पन्न हो जाती है। इसका मतलब शरीर चेतना से पैदा होती है, और इसी को भूत चैतन्यवाद, इसी को क्या कहा जाता है? इसी को भूत चैतन्यवाद कहा जाता है, भूत चैतन्यवाद कहा जाता है, और इसी को देहात्मवाद भी कहा जाता है, देहात्मवाद ही कहा जाता है। अर्थात देह ही चेतना का आधार है, देह ही चेतना का क्या है? आधार है। समझ में आ गया क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
रूस की क्रांति भी करवाएंगे, चिंता मत करो। यस, केवल चार ही तत्व मानता है चार्वाक, आकाश को तत्व नहीं मानता है, प्रत्यक्षवाद को आधार मानता है। नास्तिक तो जैन, चार्वाक जैन बौद्ध तीनों हैं, लेकिन घोर नास्तिक कौन है? घोर नास्तिक चार्वाक है। आंसर दीजिए। मिल के अनुस निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मिल के अनुसार केवल शुभ संकल्प ही शुभ है। क्वेश्चन को ढंग से समझना, इधर उधर की बातें छोड़ दो और पढ़ाई पे आ जाओ। बिल्कुल पढ़ाई पे ध्यान दो, इधर उधर की बातें मत करो। हाँ हाँ ठीक है भाई, कोई बात नहीं, हो सकता है मुझे ऐसा लग रहा हो, ठीक है ना। मिल के अनुसार केवल शुभ संकल्प ही शुभ है। दूसरा कथन है, मिल के अनुसार शुभ कर्म वह है जो अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख के लिए किया जाता है। और तीसरा कांट का जोड़ दिया इसने, कांट के अनुसार हमें समाज के शुभ के लिए अपना कर्तव्य करना चाहिए। इनमें से कौन सा कथन सही है? कौन से और कौन सा कथन सही है? जल्दी आंसर दो अट्ठारहवें का। अजहर खान सी बता रहा है, सुपिता ए बता रही है, वीरेंद्र तीन बता रहे हैं, पंकज यादव दो बता रहे हैं। जल्दी आंसर दो, जल्दी आंसर दो, दिए जाओ आंसर, दिए जाओ बच्चों। आपके आंसर जब तक आप मेहनत नहीं करोगे, आंसर तो मैं भी बता दूंगा अभी एक झटके के अंदर है, पहले बता दूंगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगाएं, आप बात को फैलाएं, दिमाग को फैलाएं, समझने की कोशिश करें। A B D, Mahendra Kumar C, Himanshu B, Prakash एक। तो अब चुपचाप सुन लो, कर ली आपने कोशिश, कर ली कोशिश, अब चुपचाप सुनो। देखो भाई साहब, मिल के अनुसार केवल शुभ संकल्प ही शुभ है। देखो भाई, ये जो शुभ संकल्प वाली बात आती है ना, ये तो केवल और केवल किस में आती है? ये तो कांट की बात है। शुभ संकल्प की बात तो केवल किस में आती है? ये कथन तो किसका है? ये तो कांट मानता है, मिल नहीं मानता है। केवल कौन मानता है? कांट मानता है। ये बात तो कांट से रिलेटेड है।
मिल के अनुसार शुभ कर्म वह है जो अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख के लिए किया जाता है। बिल्कुल सही है, ये बात तो बिल्कुल सही है, ये तो मिल मानता है भाई साहब। और कांट के लिए कह रहा है कि कांट के अनुसार हमें समाज के शुभ के लिए अपना कर्तव्य करना चाहिए। बिल्कुल गलत बात है, कांट कभी नहीं कह सकता, कांट कभी नहीं कह सकता ये बात। क्यों नहीं कह सकता? क्योंकि कांट तो कहता है कि कर्तव्य जो है वो किसी के लिए नहीं, बल्कि कर्तव्य सिर्फ कर्तव्य के लिए ही किया जाना चाहिए। यहां तो कर्तव्य शुभ समाज के शुभ के लिए किया जा रहा है, और कांट क्या कहते हैं? कर्तव्य तो केवल कर्तव्य के लिए ही किया जाना चाहिए। इसलिए यह बात कांट की बिल्कुल गलत है। अतः केवल एक ही बात मिल स्वीकार करता है, एक ही कथन सही है, और वो कथन क्या है? वो है केवल दो सही है। मिल से जुड़ा हुआ क्वेश्चन सही है। समझ में आ गया? समझ में आ गया? नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन जेएस मिल को स्वीकार्य नहीं है? कौन सा एक कथन जेएस मिल को स्वीकार्य नहीं है? कौन सा एक कथन जेएस मिल को स्वीकार्य नहीं है? अरे भाई क्लास को थोड़ा बहुत शेयर करके और सम्मान प्रदान कर दो। कौन सा कथन मिल को स्वीकार्य नहीं है? ये याद रखना, क्वेश्चन क्या कह रहा है ये, कौन सा कथन ऐसा है जो मिल को स्वीकार्य नहीं है? बी, मैंने नहीं पढ़ा क्वेश्चन। मनुष्य अपने सुख की कामना करता है, मनुष्य को सभी के सुखों की कामना करनी चाहिए। सद्गुण स्वयं में शुभ है, अपने कर्मों द्वारा उत्पन्न सुख और दुख की गणना के बजाय व्यवहार में मनुष्य को नैतिक नियमों का पालन करना चाहिए। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए इसको। देखो भाई, बिल्कुल कहता है मनुष्य अपने सुख की कामना करता है, ये बात इसे कहते हैं। कांट जो है वो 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 स्वार्थ स्वार्थ को भी मानता है, स्वार्थ, मनुष्य को स्वार्थी भी मानता है और सुखवादी भी मानता है, ये बात तो बिल्कुल सही है। है? स्वार्थ भी मानता है और सुखवाद भी मानता है, ये बात तो बिल्कुल सही है। मनुष्य को सभी के सुखों की कामना करनी चाहिए, बिल्कुल कहता है वो, बिल्कुल इसी बात को कहता है, क्योंकि वो सर्वार्थ मूलक सुखवादी भी है, सर्वार्थ मूलक सुखवादी भी है, ठीक है। लेकिन सद्गुण स्वयं में शुभ है, ये बात तो, ये बात तो सुकरात ने कही है। किसने कही है ये बात? तो दोस्तों किसने कही है? ये तो सुकरात ने कही है, ये तो सुकरात का कथन है। और चौथी बात, व्यक्ति के कर्मों द्वारा उत्पन्न सुख दुख की गणना यानी मात्रात्मक भेद को नहीं मानता, इसलिए सुख करण, सुख करण का सिद्धांत भी स्वीकार नहीं करता, बल्कि व्यवहार में गणना करने की बजाय व्यवहार में नैतिक नियमों का पालन करते रहो, बस अपने आप ही क्या हो जाएगा, अपने आप ही सुख मिल जाएगा। समझ में आ रहा है? ये बात भी मिल स्वीकार करता है। इसका मतलब कौन सी बात स्वीकार नहीं करता है, कौन सी बात स्वीकार नहीं करता है? ये वाली बात मिल का कथन नहीं है, ये किसका कथन है? ये सुकरात का कथन है, इसलिए सही आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नैतिक सिद्धांत सर्वाधिक संख्या का सर्वाधिक सुख के प्रणेता हैं। जल्दी आंसर दो। सर्वाधिक संख्या, सर्वाधिक संख्या का सर्वाधिक सुख, सर्वाधिक संख्या का सर्वाधिक सुख, जल्दी आंसर दो। सर्वाधिक संख्या का सर्वाधिक सुख, जल्दी आंसर दो। J S Mill, Jeremy Bentham, William James, James और हेनरी सिजविक के प्रणेता कौन थे? इस सिद्धांत के प्रणेता कौन थे? इस सिद्धांत के प्रणेता कौन थे? इस सिद्धांत के प्रणेता कौन थे? आंसर दो।
B Bentham, B Mill, Mill, Bentham. Mill और बेंथम की लड़ाई ज्यादा हो रही है, मिल और बेंथम में लड़ाई चल रही है, कोई बात नहीं, ध्यान रखना ये जो सिद्धांत है सर्वाधिक संख्या का सर्वाधिक सुख, इसी को तो उपयोगितावाद कहा जाता है, उपयोगितावाद कहा जाता है, इसी को तो उपयोगितावाद कहा जाता है। और उपयोगितावाद के जनक प्रणेता ये जर्मी बेंथम थे। कौन थे? जर्मी बेंथम थे। और मिल जो है, जेएस मिल, जेएस मिल जो है वो जेएस मिल उपयोगितावाद के समर्थक थे, मुख्य समर्थक थे। मिल के सिद्धांत, बेंथम के सिद्धांत को आगे बढ़ाया था। किसने? मिल ने आगे बढ़ाया था। लेकिन प्रणेता पूछ रहा है, ये क्या पूछ रहा है? ये प्रणेता पूछ रहा है, बोले तो प्रतिपादक कौन था, स्टार्ट किसने किया था? ये किया था किसने? बेंथम ने किया था, इसलिए इसका राइट आंसर, आंसर है जर्मी बेंथम। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधोलिखित में से कौन सा समूह बेंथम के नीति शास्त्र के अनुसार सुसंगत नहीं है? बेंथम के नीति शास्त्र के अनुसार सुसंगत, सुसंगत, सुसंगत नहीं है पूछ रहा है, नहीं है, नहीं है और नहीं है, ये पूछ रहा है वो। नहीं है, नहीं है और नहीं है पूछ रहा है। जल्दी आंसर दो। बी बेंथम, तीन चार सिद्धांत दे रखे हैं, कौन सा सिद्धांत ऐसा है जो बेंथम का के अकॉर्डिंग सही नहीं, नहीं है? तीन के सेट हैं ये, स्वार्थवाद, उपयोगितावाद, स्वार्थवाद, उपयोगितावाद और नैतिकता के अंकुश। बिल्कुल बेंथम मानता है, बेंथम स्वार्थवाद को भी मानता है, उपयोगितावाद को भी मानता है और अंकुश, नैतिकता के लिए अंकुश का मतलब दबावों को भी मानता है। ठीक है, सुखवादी आकलन के सिद्धांत को भी स्वीकार करता है, स्वार्थवादी और नैतिकता के अंकुश को भी स्वीकार करता है, बिल्कुल सही है। सुख का परिमाण बिल्कुल स्वीकार करता है, सुखों के अंदर क्या होता है? परिमाण होता है।
सुख का विस्तार, बिल्कुल सुखों के अंदर विस्तार की बात करता है ना ये। अभी बताया था मैंने बेंथम के साथ जो सिद्धांत है उसके अंदर सुख का विस्तार आया और सुख की शुद्धता, इसकी भी बात करता है ये। लेकिन किसकी बात नहीं करता? स्वार्थवाद की बात करता है, उपयोगितावाद की बात करता है, लेकिन मानव गरिमा का बोध इसको लेके कोई चर्चा नहीं करता है, इसको लेके कोई चर्चा नहीं करता। मानव गरिमा के बोध को लेके बेंथम ने कोई चर्चा नहीं करी है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो गया? राइट आंसर हो गया स्वार्थवाद। D is the right answer. समझ में आ गया? कोई problem? No problem. Next question, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सिजविक ने इस मत को स्वीकार किया कि सुख मनुष्य का सर्वोच्च शुभ है। कारण, क्योंकि ये जब भी कथन कारण के क्वेश्चन आए ना तो पहला सेंटेंस पढ़ने के साथ क्योंकि लगाया करो, क्योंकि सिजविक का विश्वास था कि मनुष्य स्वभाव से केवल सुख को ही साध्य के रूप में पाना चाहता है। दोबारा पढ़ रहा हूं, सिजविक ने इस मत को स्वीकार किया कि सुख मनुष्य का सर्वोच्च शुभ है। कारण का मतलब क्योंकि सिजविक का विश्वास था कि मनुष्य स्वभाव से केवल सुख को ही साध्य के रूप में पाना चाहता था। आंसर दो भाई, जल्दी आंसर दो। ए ए ए ए ए, अबे एक दो तीन चार में से आंसर दो। गुड इवनिंग जसपा, जिज्ञासा उपाध्याय। एक क्लास को शेयर वेयर नहीं कर रहे हो तुम लोग यार, ये बहुत ही डिसअपॉइंट हो रहा है हमारा रवि। रवि कह रहा है क्या सर आप, आप तो कह रहे थे कि आपके फैन है सारे स्टूडेंट और आप ये शेयर ही नहीं करते। सही व्याख्या, ए का मतलब है दोनों सही है, ए भी, ये भी सही है और ये भी सही है, और ये जो बी है, आर जो है वो एक ही सही व्याख्या कर रहा है। इतना इजी नहीं होता है क्वेश्चन।
कभी देखा आज तक गरी, गर्विता कुमावत, कभी आज तक देखा है तुमने मेरे को मीन मॉन मीडियम पढ़ाते हुए? अच्छा मैडम के लिए बोल रही है क्या? मुझे पता नहीं है भाई, जल्दी आंसर दो। अभी आपको पता चल जाएगा आंसर कैसे सॉल्व करते हैं। गलत आंसर आ रहा है सबका, सबका गलत आंसर आ रहा है। अभी आपको पता चल जाएगा क्वेश्चन का आंसर कैसे सॉल्व करते हैं। सिजविक क्या है? सिजविक उपयोगितावादी है, सुखवादी है, उपयोगितावादी है। अभी मैंने आपको बताया था। इस मत को स्वीकार करते हैं कि सुख मनुष्य का सर्वोच्च शुभ है। जब तक सुख को सर्वोच्च शुभ नहीं मानोगे तब तक वो उपयोगितावादी हो ही नहीं सकता है, तब तक वो उपयोगितावादी हो ही नहीं सकता है। समझ में आ रही बात? लेकिन चार सिजविक, मिल और बेंथम तो अपने उपयोगितावाद का आधार मनोवैज्ञानिक सुखवाद को मानते थे, लेकिन मैंने अभी आपको बताया था कि मनोवैज्ञानिक सुखवाद जो है, मनोवैज्ञानिक सुखवाद जो है वो सिजविक नहीं मानता है। और मनोवैज्ञानिक सुखवाद का मतलब है स्वभाव। सिजविक कभी स्वीकार नहीं करेगा कि व्यक्ति मनुष्य स्वभाव से केवल सुख की ही कामना करता है, मनुष्य कभी भी ऐसा नहीं करेगा। समझ में आ रहा है? इसका मतलब ए तो सही है, लेकिन आर क्या है? आर असत्य है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो गया? तीन राइट है। ओके, फिर से दोबारा समझ लो, ये कथन है और ये कारण है। कथन कह रहा है कि सिजविक, सिजविक ये मानता है कि सुख मनुष्य का सर्वोच्च शुभ है। बिल्कुल मानता है, बिल्कुल मानता है नवीन चहार, बिल्कुल मानता है, क्योंकि वो भी सुखवादी है। लेकिन ये ध्यान रखना कि सिजविक मनोवैज्ञानिक सुखवादी नहीं है, और मनोवैज्ञानिक सुखवाद का मतलब होता है स्वभाव। स्वभाव, सुख व्यक्ति का स्वभाव है, सुख के लिए व्यक्ति प्रयास करता है। यह बात कभी भी सिजविक स्वीकार नहीं करता, जबकि ये लाइन जो है ये मनोवैज्ञानिक सुखवाद को स्वीकार कर रही है। समझ में आ गया? तो राइट आंसर है तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोवैज्ञानिक सुखवाद का दावा है, जल्दी आंसर दो। मनोवैज्ञानिक सुखवाद का दावा है, जल्दी आंसर दो। चारों ऑप्शन देखो और पढ़ो फटाफट। किसी भी व्यक्ति को सुख प्राप्ति के लिए कर्म नहीं करना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति को सर्वदा सुख प्राप्ति के लिए कर्म करना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति सर्वदा सुख प्राप्ति के लिए कर्म करता है। कोई भी व्यक्ति कभी भी सुख प्राप्ति के लिए कर्म नहीं करता है। जल्दी से आंसर दो, मनोवैज्ञानिक सुखवाद का मतलब क्या है? जल्दी आंसर दो। जितना घूमना है वो यही घूम लेना, मैं यहां आपको इसीलिए घुमा रहा हूं ताकि आप एग्जाम में ना घूमो। संजय वशिष्ठ भी बता रहे हैं।
पंकज यादव सी बता रहे हैं। सी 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 सी। अधिकांश लोग बाग सी बता रहे हैं और यह सुनकर मुझे बहुत ही खुशी हुई है। यह सुनकर मैं बहुत ही खुश हुआ हूं। आवाज आ रही है क्या भाई? आवाज आ रही है क्या? आ रही है, आ रही है। ये ध्यान के मुझे बहुत खुशी हुई। इसका मतलब अधिकांश लोग बागों को समझ में आ गया मनोवैज्ञानिक सुखवाद क्या होता है। ध्यान रखना, चाहिए जो होता है ना, चाहिए, ये तो नैतिक सुखवाद में आता है, ये तो शब्द ही नैतिक आ गया, चाहिए में तो नैतिक आता है, है तो ये दोनों तो हो ही नहीं सकते, ये भी नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता है। मैंने कहा था कि मनोवैज्ञानिक सुखवाद में ता है आता है, स्वभाव ता है को बताते हैं, तो इन दोनों में से एक हो सकता है। तो मनोवैज्ञानिक सुखवाद तो कहता ही यही कि व्यक्ति हमेशा सुख की कामना करता है। व्यक्ति का मतलब कोई, हर व्यक्ति सुख की कामना करता है, हर व्यक्ति के हर कार्य के पीछे सुख की ही भावना निहित होती है। इसलिए इसका राइट आंसर है, आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया, मेरा दिल खुश कर दिया, क्योंकि तुमने इसका सही आंसर देके मेरे को मेरे को यह बता दिया कि आपके बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित पर विचार करें। चार्वाक भौतिकवाद की स्थापना करता है, चार्वाक सुखवाद का समर्थन करता है, चार्वाक कर्मवाद एवं पुनर्जन्म को स्वीकार करता है। और सही उत्तर का चयन करें, सही उत्तर का चयन करें। तीनों में से कौन सी बात सही है? तीनों सही है, दो और तीन सही है, एक और तीन सही है, एक और दो सही है। जय महाकाल। चौबीसवें का डी आ रहा है, एक और दो सही है। धर्मपाल कसोटिया कह रहा है दो और तीन सही है। अभी तूने ही कहा था धर्मपाल कि वो कहता है कि यावत जीवेत सुखम जीवेत, ऋण कृत्वाम घृतम पिवेत, भस्मीभूतस्य देहस्य पुनरागमनम कुतः। कभी भी चार्वाक न तो कर्मवाद को मानता है और न पुनर्जन्म को मानता है। मान सकता है क्या चार्वाक पुनर्जन्म को?
मान सकता है कि चार्वाक पुनर्जन्म को, कर्मवाद और पुनर्जन्मवाद को मान सकता है क्या? मान सकता है क्या? नहीं मान सकता है। इसलिए पहला और दूसरा ही क्या है? सही है। पहला और दूसरा ही क्या है? सही है। एक और दो, भौतिकवाद को मानता है, बिल्कुल मानता है, और सुखवाद का समर्थन करता है, बिल्कुल करता है। तो ये बात तो ऐसे आंसर आ जाएगा। अगले जन्म की तो बात ही नहीं कर सकता ना चार्वाक, और कर्मवाद की तो बात ही नहीं करेगा, वरना फंस जाएगा खुद चार्वाक। नैतिकता के आंतरिक अंकुश को स्वीकार करता है। बेंथम, मिल, सिजविक और कांट। नैतिकता के आंतरिक अंकुश, नैतिकता के आंतरिक अंकुश, नैतिकता के आंतरिक अंकुश। देखो रे भैया, चार्वाक बिल्कुल स्पष्ट कहता है एक बात। अच्छा आ रहे आंसर, आंतरिक अंकुश। देखो बेंथम और मिल, बेंथम और मिल, ये दोनों ही ये मानते हैं कि व्यक्ति स्वभावतः स्वार्थी होता है। स्वभावतः व्यक्ति को स्वभावतः क्या मानते हैं? स्वार्थी मानते हैं। दोनों के दोनों व्यक्ति को स्वभाव से क्या मानते हैं? स्वार्थी मानते हैं। और ये भी कहते हैं कि व्यक्ति जन्मजात रूप से स्वार्थी होता है, लेकिन कुछ मजबूरियाँ होती है, कुछ दबाव होते हैं जिनकी वजह से वह अपने सुखों को त्याग करके दूसरों के सुखों के लिए प्रयास करता है, और दूसरों के सुखों के लिए प्रयास करने को ही नैतिकता कहते हैं। अर्थात नैतिकता के लिए दबाव को आवश्यक मानते हैं। दोनों के दोनों कहते हैं कि नैतिकता के लिए क्या आवश्यक है? दबाव आवश्यक है। लेकिन दबाव दो प्रकार के होते हैं, बाह्य और आंतरिक। बाह्य और आंतरिक दो प्रकार के दबाव होते हैं। बाह्य और आंतरिक दो प्रकार के दबाव होते हैं। बाह्य और आंतरिक दो प्रकार के दबाव होते हैं। बेंथम केवल बाह्य दबाव स्वीकार करता है, क्योंकि वो व्यक्ति को जन्मजात रूप से क्या मानता है? स्वार्थी मानता है, अंदर से स्वार्थी मानता है। तो दबाव बाहर से आना चाहिए, इसलिए बाह्य दबाव को स्वीकार करता है। और मिल जो है, मिल जो है वो आंतरिक और बाह्य दोनों दबावों को स्वीकार करते हैं। यानी बेंथम आंतरिक दबाव को स्वीकार नहीं करता, केवल और केवल कौन करता है? केवल और केवल मिल करता है, इसलिए Mill is the right answer. Next question, स्थूल स्वार्थ परक सुखवाद का संबंध है, जल्दी से आंसर दो। स्थूल स्वार्थ परक सुखवाद, एक क्वेश्चन तो दोबारा घूम के आ गया। स्थूल स्वार्थ परक सुखवाद, स्थूल स्वार्थ परक सुखवाद, स्थूल स्वार्थ परक सुखवाद, छब्बीसवें का डी बी, अच्छा मिल डी बी। सबसे पहले स्वीकार करता, सबसे पहले बताया था मैंने आपको, सुखवाद दो प्रकार का है, सुखवाद दो प्रकार का होता है, स्वार्थमूलक, क्या मानता है? स्वार्थमूलक, स्वार्थमूलक और सर्वार्थमूलक। शुरू में बताया था मैंने सर्वार्थमूलक, और यहीं पर मैंने आपको कहा था कि इस स्वार्थमूलक सुखवाद का जनक जो है वो अरिस्टिपस है। कौन है? अरिस्टिपस है। स्वार्थमूलक सुखवाद का जो जनक है वो अरिस्टिपस है। एपिक्यूरस क्या है? एपिक्यूरस परिष्कृत सुखवाद का जनक है, है? और मिल जो है बैन, अच्छा वो तो है ही नहीं बेंथम, तो बेंथम स्थूल उपयोगितावादी है और मिल परिष्कृत उपयोगितावादी है। उपयोगितावाद और इसमें अंतर समझ लेना ढंग से, सुखवाद और उपयोगितावाद में समझ में आ गई बात? तो सही आंसर क्या हो गया? एरिस्टिपस बिल्कुल सही आंसर है। इस क्लास को दोबारा से देखना, पहली लाइन से दोबारा देखना, तब बहुत सारी बातें और नहीं समझ में आ जाएगी। जड़वाद विचार की व्याख्याता का, विचार के व्याख्याता का निर्देश कीजिए, यानी जड़वाद का का सिद्धांत किसने दिया था यार? बहुत इजी क्वेश्चन है। गद गद हो गया, गद्य पद्य संग्रह हो गया, आज दिल गार्डन गार्डन हो गया, गद्य पद्य संग्रह हो गया।
बिल्कुल सही है, Charvaka is the right answer. इसको बात को ज्यादा क्या घुमाना है, सब लोगों का आंसर सही है, सब लोगों का आंसर सही है। मैं तो सिर्फ ये देख रहा हूं किसका गलत है, उसी को बोल दूं मैं कि दोबारा तैयारी कर, ढंग से तैयारी कर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सुसंस्कृत उपयोगितावाद। कहां से चाय पीऊं यार, चाय कहां बची अब यहां पर? दस बजे कोई चाय मिलती है क्या? दस बजे कोई चाय मिलती है क्या? मेरा मेरा रवि भी ऐसे घूर घूर के मेरी तरफ देख रहा है कि दस बजा दिया आपने आज, दस के भी क्या पता नहीं कितनी देर और लगेगी। सुसंस्कृत उपयोगितावाद, Nietzsche, Hobbes, Hume, Mill. Question का क्रमांक नहीं देते हो आप लोग। पच्चीस बोल रहा है अभी तो Manu and Angel. D, B, कभी जिंदगी में बी नहीं पढ़ा होगा तुम लोगों ने। तो ला दे भाई संतरा। अरे जिसे परिष्कृत सुखवाद कहते हैं ना, अरे सुसंस्कृत उपयोगितावाद या इसी को कहते हैं परिष्कृत उपयोगितावाद। दिख तो रहा है ना तुम लोगों को, परिष्कृत उपयोगितावाद एक ही बात होती है, सिर्फ शब्द चेंज हुआ है। उपयोगितावाद सिर्फ शब्द चेंज हुआ है और कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, सिर्फ शब्द चेंज हुआ है। और परिष्कृत उपयोगितावादी कौन है? ये तो मिल है और कौन है। समझ में आ गई के बात? नेक्स्ट क्वेश्चन, मोक्ष को मूल्य के रूप में कौन स्वीकार नहीं करता? मोक्ष को मूल्य के रूप में कौन स्वीकार नहीं करता? मैं बता चुका हूं इसका आंसर भी यार, अब कितनी बार बताऊं रोज रोज ही। मोक्ष को मूल्य के रूप में कौन स्वीकार नहीं करता है? मूल्य के रूप में कौन स्वीकार नहीं करता है? डी। क्वेश्चन का नंबर दो, उनतीसवां नंबर का क्वेश्चन है। बी, डी, दो, बिल्कुल। अरे डी भी दे रहे हो तुम लोग, ध्यान रखना, बौद्ध दर्शन में मोक्ष को निर्वाण कहा जाता है, निर्वाण कहा जाता है। जैन दर्शन में मोक्ष को, मोक्ष को कैवल्य कहा जाता है, कैवल्य कहा जाता है। न्याय दर्शन में मोक्ष को अपवर्ग कहा जाता है। और चार्वाक दर्शन में मोक्ष को मरण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मरण ही, क्या कहते हैं? मरण ही मोक्ष है, मरण ही मोक्ष है, अर्थात मोक्ष को स्वीकार नहीं करता है। सांख्य में भी कैवल्य ही कहा जाता है, ध्यान रखना। कैवल्य भी कहते हैं वहां, मोक्ष भी कहते हैं। सांख्य में कैवल्य भी कहते हैं, मोक्ष भी कहते हैं, दोनों ही काम करते हैं, ठीक है ना? क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन, चार सुखों में गुणात्मक भेद होता है, ये कौन मानता है? अब आपके पास क्वेश्चन बहुत इजी इजी आने वाले हैं। अगर यहां तक का पेपर पढ़ लिया आप लोगों ने तो आगे के क्वेश्चन बड़े आसानी से सॉल्व कर दोगे आप। सुखों में गुणात्मक भेद होता है, कौन मानता है गुणात्मक भेद? सुखों में गुणात्मक भेद को कौन मानता है? सुखों में गुणात्मक भेद को कौन मानता है? थैंक यू भैया। सुखों में गुणात्मक भेद को कौन मानता है? केवल बेंथम, केवल मिल, बेंथम और मिल, या केवल सिजविक? बिल्कुल सही है, केवल मिल ही सही है, केवल मिल ही है जो सुखों में गुणात्मक भेद को स्वीकार करता है। समझ में आ गया? नेक्स्ट क्वेश्चन, ये पढ़ चुके हो आप। अधोलिखित में से कौन सुखवाद की मूल मान्यता की अभिव्यक्ति है? सुखवाद की मूल मान्यता किसे, यानी जिसको आप कह सकते हो सुखवाद ही है। जल्दी से आंसर दो इस क्वेश्चन का। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। ईमानदारी शुभ है, अपने आप में ही शुभ होती है। क्या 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 ये सुखवाद मान सकता है क्या? नहीं मान सकता। सुखवाद तो इस ये मानता है कि सुख ही सर्वोच्च है और सुख ही साध्य है।
वो इतना ज़रूर कहता है कि यदि ईमानदारी है तो ईमानदारी सुख को बढ़ा देती है। ईमानदारी से, ईमानदारी का महत्व तो सिर्फ़ इतना सा ही है और तभी है, ईमानदारी का महत्व तो तभी है जब वो सुख को बढ़ा दे। अगर सुख को बढ़ाती नहीं है तो उसका कोई भी महत्व नहीं होता है। समझ में आ गया क्या? कोई problem? No problem. Next question. साधन मूल्य वह है जो पोषक है। साधन मूल्य वह है जो पोषक है। संपन्नता का, सुख का, स्वास्थ्य का या सभी का? बोलो। सम, साधन मूल्य किसे कहते हैं? साधन मूल्य किसे कहते हैं? ये क्वेश्चन पूछ रहा है, साधन मूल्य किसे कहते हैं? आपको भी बहुत बहुत बधाई हो। गिर पड़ के आपने, गिर पड़ के इधर उधर शेयर करके अपने परिवार वालों के मोबाइलों को खोल खोल के और आपने गिर पड़ के क्या प्राप्त कर लिया? 200 दोहरा शतक लगा दिया आपने। तो इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। ठीक है ना भाई? साधन मूल्य किसे कहते हैं? ध्यान रखना, मूल्य दो प्रकार के होते हैं। मूल्य कितने प्रकार के होते हैं? मूल्य दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? साधन और साध्य। साधन और साध्य। ठीक है? जो अपने आप में ही मूल्य हो, किसी और चीज़ की प्राप्ति के लिए शुभ ना हो, अपने आप में शुभ होता है, उसे कहते हैं साध्य। और जो किसी चीज़ की प्राप्ति के साधन के रूप में शुभ होता है, साधन के रूप में शुभ होता है, उसे कहते हैं साधन शुभ या साधन मूल्य। ठीक है? और जो संपन्नता का, सुख का कोई चीज़ अगर मान लीजिए इसलिए शुभ है क्योंकि उससे धन मिलता है, इसलिए सुख है क्योंकि उससे सुख मिलता है, इसलिए अच्छी है क्योंकि उससे स्वास्थ्य अच्छा होता है। तो ये तीनों क्या है? ये तीनों साधन ही तो हैं। ये भी साधन है, ये भी क्या है? ये भी साधन है, ये भी साधन है, ये भी साधन है और ये भी साधन है। यानी तीनों ही क्या है? साधन होते हैं। तीनों ही क्या होते हैं? साधन होते हैं। इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो गया? उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है। ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन। इकतीस में ए क्यों नहीं आएगा?
सुखवादी के लिए सुख से ऊपर कुछ नहीं है, सुख से ऊपर कुछ नहीं है सुखवादी के लिए। और यह कथन कह रहा है कि ईमानदारी अपने आप में ही शुभ है, तो यह बात तो सुखवादी तो सुख को ही अपने आप में शुभ मानता है। सुखवादी तो सुख को ही अपने आप में क्या मानता है? शुभ मानता है। इसलिए ईमान, सुखवादी कभी भी ईमानदारी को अगर शुभ भी मानता है तो केवल साधन के रूप में शुभ मानता है। अगर ईमानदारी से सुख मिलता है तो ईमानदारी सही है, अदरवाइज गलत है। समझ में आ गया? नेक्स्ट क्वेश्चन, बेंथम के उपयोगितावाद के अनुसार अधोलिखित में से कौन सा सुसंगत समूह है? फिर आ गया वही क्वेश्चन, जल्द जल्दी आंसर दो। लगभग पूछा हुआ क्वेश्चन है। बेंथम की बात पूछ रहा है ये कि बेंथम के उपयोगितावाद के अनुसार ये जो तीन तीन बातें दे रखी है ना, देखो तीन तीन बातें दे रखी है, कौन सी बात ऐसी है जो बेंथम से रिलेटेड नहीं है? सुसंगत पूछ रहा है ये, सुसंगत पूछ रहा है ये। सुखों में परिणाम, परिमाण भेद, नैतिकता का आंतरिक अंकुश और सुखवादी आकलन। नैतिकता के बाह्य अंकुश कॉमा सुखवाद का विरोधाभास और सुखों में प्रकारगत भेद। प्रकारगत का भेद का मतलब गुणात्मक भेद। सुखों के प्रकारगत भेद नहीं मानना, नैतिकता के बाह्य अंकुश और सुखवादी आकलन। जल्दी से आंसर दो इसका। कौन सी तीन चीजें हैं जो तीनों ही बेंथम से मिलती है? तीनों बेंथम से मिलती है, तीनों बेंथम के अकॉर्डिंग सही है। तैतीस का सी, कोई Suresh Suman D, Manu Angel B, Devilal D, Suresh Suman D. जल्दी आंसर दो, जल्दी आंसर दो। बिल्कुल सही है। देखो पहले के अंदर नैतिकता के अंकुश तो मानता है बेंथम, सुखवादी आकलन भी मानता है, पर क्या सुखों में गुणात्मक भेद मानता है क्या? नहीं मानता।
इसका मतलब ये तो नहीं होगा, ये वाली लाइन नहीं है, इसलिए ए नहीं है। सुखों में परिमाण भेद मानता है, नैतिकता के आंतरिक अंकुश को मानता है क्या? इसका मतलब ये भी नहीं है। नैतिकता के बाह्य अंकुश मानता है, बिल्कुल सही कह रहा है। सुखवाद का विरोधाभास मानेगा क्या? नहीं मानता। सुखवाद का विरोधाभास तो सिजविक मानता है, ये भी ये नहीं, इसलिए तीसरा नहीं है। तो बचा कौन सा? फिर चौथा ही राइट आंसर है। समझ में आ गया क्या? Fourth is the right answer क्यों है? मैं क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका बता रहा हूं। इसलिए है क्योंकि ऊपर वाले तीनों में कोई ना कोई गड़बड़ है। हाँ बिल्कुल लगेगी क्लास। किसी कर्म का औचित्य उसके परिणामों से नहीं निर्धारित किया जाना चाहिए, बल्कि जिस नियम के अंतर्गत यह वह कर्म आता है उस नियम के अप, अपनाने के परिणामों से होता है। कौन, किसकी बात है ये? कर्म के औचित्य उसके परिणामों से नहीं निर्धारित किया जाना चाहिए, बल्कि जिस नियम के अंतर्गत वह का वह कर्म आता है उस नियम के अपनाने के परिणामों से निर्धारित होता है। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, आंसर दो देखा। प्रणाम भाई आयुष पंचोली। एक बात समझा दूं क्या, फिर आंसर दे दोगे तुम। एक बात समझ लो कि ये उपयोगितावाद होता है ना, ये उपयोगितावाद भी दो प्रकार का होता है। कौन कौन से? एक तो होता है कर्म संबंधी उपयोगितावाद, कर्म संबंधी कर्म संबंधी उपयोगितावाद, और एक होता है नियम संबंधी उपयोगितावाद। ढंग से समझना, चुपचाप उनको छोड़कर, कमेंट्स को छोड़कर चुपचाप समझ लेना। यहां पर उपयोगितावाद दो प्रकार के होते हैं, एक तो कर्म संबंधी उपयोगितावाद और एक नियम संबंधी उपयोगितावाद। कर्म संबंधी उपयोगितावाद कहता है कि कोई भी कर्म तभी करो जब उस कर्म को करने से अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख मिलता है, फिर चाहे वो किसी नैतिक नियम के अनुरूप हो चाहे ना हो। समझ में आ रही बात आपको? अगर मान लीजिए मैं सच बोल रहा हूं, मैं झूठ बोल रहा हूं, तो कर्म संबंधी उपयोगितावाद ये कहेगा कि आप झूठ इसलिए बोलो अगर झूठ बोलने से अगर झूठ बोलने से अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख मिल जाए तो सम, तो आपका झूठ बोलना उचित है।
समझ में आ रही बात? कर्म को महत्व देता है। जबकि एक सिद्धांत है नियम संबंधी उपयोगितावाद। यह कहता है कि हमें उस नियम के अनुसार काम करना चाहिए जिस नियम की अधिकतम लोगों में अधिकतम उपयोगिता होती है। समझ में आ रही बात? अगर नियम की अधिक उपयोगिता अधिकतम लोगों में अधिकतम उपयोगिता है, अगर उस नियम में अधिकतम लोगों को उस नियम का पालन करने से अधिक अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख मिलता है तो वो तो वो कर्म उचित है। तो जो नियमों को महत्व देता है वो कर्म सम, नियम संबंधी उपयोगितावाद। जो नियमों के अलावा केवल कर्म को महत्व देता है वो कर्म संबंधी उपयोगितावाद। और ध्यान रखना, बेंथम जो है वो कर्म संबंधी उपयोगितावाद है और जेएस मिल जो है वो जेएस मिल नियम संबंधी उपयोगितावादी है। कौन है? नियम संबंधी उपयोगितावादी है। समझ में आ गया? कोई problem? No problem. Next question. तो इसका राइट आंसर, वो तो राइट तो देख लिया होगा आपने, इसका राइट आंसर क्या होगा? नियम संबंधी उपयोगितावाद। समझ में आ गया? क्योंकि ये क्या कह रहा है, कर्म का अच्छा सही या गलत होना किस बात पे निर्भर करता है? उस कर्म के परिणाम पर नहीं, बल्कि उस नियम के परिणाम पर डिपेंड करता है जिस नियम की अधिकतम लोगों में अधिकतम उपयोगिता है। तो जहाँ नियम की बात आ गई ना, वहीं पर वो नियम संबंधी उपयोगितावाद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चार्वाक स्वीकार करते हैं, जल्दी बताइए फटाफट। इस प्रश्न में भी मुझे ज्यादा टाइम नहीं लगाना चाहता क्योंकि ये प्रश्न बहुत इजी प्रश्न है, आप लोग पढ़ चुके हैं बहुत बार, जल्दी पढ़िए इसको। किसको स्वीकार करते हैं चार्वाक? क्वेश्चन का नंबर भी डाल दो भाई। अंतावाद क्या होता है तो कोई नहीं जानता क्या, ये तो फर्जी शब्द है, ये तो फर्जी शब्द है, philosophy का शब्द ही नहीं, मैं तो यूँ ही छोड़ दिया, यूँ ही गप्पा छोड़ दिया। आत्मवाद को वो स्वीकार करेगा ही नहीं क्योंकि वो आत्मा को मानता ही नहीं है। पाँच की जगह वो चार भूत मानता है, इसलिए ये वाली बात भी गलत है। तो सही आंसर क्या होगा? सही आंसर है देहात्मवाद। कौन सा वाद? ये मैं बता भी चुका हूं, डायरेक्ट डायरेक्ट ही बता चुका हूं, इसलिए इसमें दोबारा दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चार्वाक संप्रदाय के अनुसार निम्नांकित में से कौन सा एक तत्व वास्तविक नहीं है? जल्दी से आंसर दे दो, ये भी सब जानते हो आप लोग। कौन सा एक कथन ऐसा है, कौन सा एक तत्व ऐसा है जिसे वो चार्वाक नहीं मानता? जल्दी आंसर दो छत्तीसवें का। कौन सा कथन ऐसा, कौन सा तत्व ऐसा है जिसे चार्वाक नहीं मानता? ये बात भी मैं क्लास के दौरान ही बता चुका हूं, अभी अभी के अभी ये बात बता चुका हूं क्लास के दौरान ही। जल्दी बताओ।
बिल्कुल सही आंसर है, आप लोग बिल्कुल सही आंसर दे रहे हो, क्योंकि इसमें भी क्या गलती बताओगे आप यार, ये तो पढ़ाते पढ़ाते बावड़े हो गए हम। सुखवादी निम्नलिखित में से कौन सा मत मानते हैं? सुख और श्रेय समानार्थक है, सुख श्रेय का अंग है, सुख श्रेय का सहचर है और सुख श्रेय का उल्टा है। अब तुम कहोगे श्रेय क्या होता है? बस आने वाले हैं, अब अंत आने वाला है, चिंता मत कर, अंत आने वाला है। मेरे अच्छा खासा पेट में दर्द हो रहा है, पर चलने दो, क्लास खत्म होने वाली है, ठीक है। निम्न सुखवादी निम्नलिखित में से कौन सा मत मानते हैं? हाँ, तुम्हारे को इसलिए समझ में नहीं आ रहा है, सैंतीसवां अभी तक आया नहीं आंसर, सैंतीसवें का बी आया है, धर्मा सी आया है, सुमन तिवारी बी आया है, वीरेंद्र बी बता रहे हैं, बी बी, ओहो तनु धनखड़ अब आई है, philosophy आती है इसको, अच्छी आती है, बी बी बी। यार तुम्हारी भेड़ चाल ही चल गई क्या? मनु कह रहा है डी, ए। अब चुपचाप समझ लो, फिर बता दो। मैं बता देता हूं, श्रेय का मतलब होता है शुभ, श्रेय का मतलब होता है शुभ। अब बता दो, श्रेय का मतलब होता है शुभ। यह टकरा, ये श-, ये शब्द टकरा था तुम्हारे, ये मैं लाया इसीलिए हूं क्योंकि हो सकता है कि श्रेय ना बोल के शुभ बोल दे, ओ शुभ ना बोल के श्रेय शब्द का उच्चारण कर दे, फंस जाएगा बच्चा। अब बता दो, श्रेय का मतलब होता है शुभ। अब बताओ सुखवाद के हिसाब से एक सुखवादी जो है, अच्छा भाई मोमिन सिंह, मुनीम सिंह, जय महाकाल एम एल पुष्प, ये भी सोच रहा है घूमता घामता एम एल पुष्प भी सोच रहा था कि सोने से पहले एक बार देख लेता हूं यार, देखे यूट्यूब पे कुछ काम की चीज आ रही है क्या, तो भाई साहब ये भी आ गया। एक सुखवादी कहता है, मैंने बताया भी था आपको, मैंने कहा था सुखवादी कहता है सुख इज इक्वल टू शुभ। सुखवादी का मतलब ही क्या होता है? सुख इज इक्वल टू शुभ।
अच्छा अच्छा, रूस गई थी, रूस की क्रांति होने वाली, चिंता मत कर। सुख इज इक्वल टू शुभ, और इस बात को केवल ये पहला सेंटेंस कवर कर रहा है, पहला सेंटेंस ही कवर कर रहा है, इसलिए इसका राइट आंसर है A is the right answer. Next question, सर्वार्थवाद का अर्थ है, ये बता चुका हूं मैं, ये भी आ चुका है आंसर। पहले इतने कठिन कठिन क्वेश्चन आ गए कि अब तो बिल्कुल इजी इजी हो रहा है। अच्छी बात है भाई। अगर सुमन पांडा तो मेरे से पूछ रहा है, पूछ रही है सर सारे टॉपिक करवा दोगे क्या? मतलब ये तो ये, ये कहना चाह रही है कि अगर आप सारे टॉपिक करवाने का वादा करें तब तो मैं सब्सक्राइब करूं और बेल आइकन को दबाऊं, वरना भाई साहब मेरे से तो आप कोई उम्मीद मत रखना। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, इसको मैं करवा चुका हूं। क्या बार बार मैं ऐसे छोटे प्रश्नों के लिए भी मैं टाइम दे रहा हूं। मिल का उपयोगितावाद बेंथम से इस अर्थ में भिन्न है। ये क्वेश्चन घूम के आ चुका क्या? अरे आ चुका ये क्वेश्चन तो, ये थोड़ा सा घूम के आया हुआ, जल्दी से आंसर दो, चलो बता दो, हल्का फुल्का शब्दों का अंतर था। मिल का उपयोगितावाद बेंथम से इस अर्थ में भिन्न है कि यह सुखों की तीव्रता में भेद मानता है, सुखों की अवधि में भेद मानता है, सुखों में गुणात्मक भेद मानता है, सुखों की निश्चितता में भेद मानता है। यह आंसर आ चुका है, थोड़ा सा रिपीट होके आया है, इसका आंसर बिल्कुल सही है, गुणात्मक भेद। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है, सॉल्व कर दो फटाफट, इस लास्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर दो फटाफट, बस। इसके बाद में तुम भी फ्री और मैं भी फ्री, तुम मुझसे और मैं तुमसे आजाद हो जाऊंगा। देखते हैं, देखा, स्थूल उपयोगितावाद बेंथम, सुसंस्कृत उपयोगितावाद मिल, मुख्य सद्गुण प्लेटो और निरपेक्ष आदेश कांट। यानी ए का तो तीन है, बस जहां तीन आ गया वहीं सही हो गया ना ये तो। ए का तो तीन, बी का एक, सी का चार और डी का तो बिल्कुल सही आंसर है two is the right answer. तो दोस्तों, तो दोस्तों आपने फिर से मुझे दो सौ पर लाकर ही क्लास को एंड करवाया है, इसलिए आज की क्लास यहीं संपन्न होती है। आप सभी लोगों से मेरा निवेदन है कि पास होने के लिए नैतिक साधन, एक भी नैतिक साधन हमारे से दूर नहीं होना चाहिए। अनैतिक साधन नहीं, नैतिक साधन। और अगर आप लोग, हम लोग अच्छा काम कर रहे हैं, आप लोगों के हित में काम कर रहे हैं, तो आपका भी कर्तव्य बनता है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, क्लास को शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं, क्लास को लाइक भी कर दें। अगर आपको लगता है कि क्लास लाइक करने योग्य है तो आप लाइक भी कर लें। तो आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सब, आप ईश्वर आप सबको अच्छा कर्म करने की प्रेरणा दे, आपको मेहनत करने की प्रेरणा दे, आपको सही मार्ग दिखाए। इसके लिए मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं। और शुभ रात्रि, शब्बा खैर, गुड नाइट, राम राम, शाम शाम। धन्यवाद।